हेलो बच्चों, welcome to Biomentors classes online. स्वागत है आपका Crash Course series में। आज का टॉपिक है electric charge and field. Physics में आज का टॉपिक है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। तो बढ़िया से इसके नोट्स बनाएंगे, कोशिश करेंगे छोटे से छोटा पॉइंट भी हम कवर करें और फिर इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे। चलिए हेडिंग डालिए electric charge and field. Heading डालिए इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। तो नाम से ही सजे, नाम ही सजेस्ट कर रहा है चैप्टर का कि चैप्टर स्टार्ट होगा चार्ज से। चार्ज को किससे लिखते हैं? क्यू से लिखते हैं। चार्ज को किससे लिखते हैं? क्यू से लिखते हैं। चार्ज को किससे लिखते हैं? क्यू से लिखते हैं। तो चार्ज के बारे में काफ़ी कुछ आपको जानना है, बिल्कुल शॉर्ट में चार्ज के नोट्स बना लीजिए। चार्ज की डेफिनेशन क्या होती है? That property of material, that property of material which cause electrostatic force. Electrostatic force अभी पढ़ेंगे आगे। ये अट्रैक्शन भी होता है या रिपल्सिव भी हो सकता है, ऑफ अट्रैक्शन और repulsion between nearby bodies, of attraction और रिपल्शन। बिल्कुल बेसिक से कराऊंगा मैं, बहुत ध्यान से। Between nearby bodies. चार्ज क्या होता है? वो प्रॉपर्टी होता है मटेरियल की जिसके कारण पास-पास रखी दो बॉडीज के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है। It may be attractive और रिपल्सिव। चार्ज क्या होता है? मटेरियल की वो प्रॉपर्टी होता है जिसके कारण पास-पास रखी दो बॉडीज के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है। It may be attractive और रिपल्सिव। क्लियर है? SI unit of charge, SI unit of charge क्या होती है बेटा? Coulombs. SI unit of charge is coulomb. एक होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट, इसको ईएसयू भी कहते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट ब्रैकेट में ESU of charge, electrostatic unit of charge. ये लिखिए स्टैट कूलम, हिंदी में कहते हैं स्थैत कूलम।
Electrostatic unit of charge is stat coulomb. अब जब दो दो यूनिट हो गई तो कुछ ना कुछ रिलेशन भी होगा। तो रिलेशन होता है one coulomb equal to three into ten की power nine stat coulomb. One coulomb is equal to three into ten की power nine stat coulomb. One coulomb is equal to क्या होता है बेटा, लिखते लिखते याद करते जाना है। One coulomb is equal to क्या होता है, थ्री इंटू टेन की पावर नाइन स्टैट कूलम। फिर लिखो अनदर यूनिट ऑफ चार्ज, एक कॉमन यूनिट होती है फैराडे। तो वन फैराडे इक्वल टू होता है ninety six thousand five hundred coulomb. Ninety six thousand five hundred coulomb को कहते हैं वन फैराडे। तो लिख लेंगे another unit of charges farad. Farad क्या होता है, ninety six thousand five hundred coulomb. फिर लिखिए टाइप्स ऑफ चार्ज। चार्ज से लेसन को स्टार्ट किया है, हर बेसिक चीज चार्ज के बारे में मैं बता दूंगा। दो तरह के चार्ज होते हैं, positive charge, negative charge. Positive charge body पे या तो पॉजिटिव चार्ज आएगा और या नेगेटिव चार्ज आएगा। टाइप्स ऑफ चार्ज क्या होते हैं, दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज कब आता है, ध्यान से सुनना, जब किसी बॉडी से हम इलेक्ट्रॉन को निकालते हैं। केमिस्ट्री पढ़ते हो इतना तो जानते होंगे, इलेक्ट्रॉन के निकालने से बॉडी पे कौन सा चार्ज आता है, पॉजिटिव चार्ज। और इलेक्ट्रॉन के देने पर बॉडी पे कौन सा चार्ज आता है, नेगेटिव चार्ज। इलेक्ट्रॉन के निकालने पर बॉडी पे कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। और इलेक्ट्रॉन देने पर बॉडी पे कौन सा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज में लिखो due to deficiency of electrons as compare to protons, इसमें प्रोटॉन ज़्यादा रहेंगे, इलेक्ट्रॉन कम रहेंगे। Due to deficiency of electrons, E से लिख रहा हूँ, एज कंपेयर टू प्रोटॉन, कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव। कौन सा चार्ज आएगा, positive. Due to deficiency of electron as compare to protons. Clear है? अब इसका उल्टा लिख लो, नेगेटिव चार्ज कब आएगा, जब हम बॉडी को इलेक्ट्रॉन्स देंगे, due to excess of electrons as compare to protons. Negative charge कब आता है, due to excess of electrons as compare to protons.
due to excess of electrons as compare to protons. Types of charge में हमने लिखा दो तरह के चार्ज होते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज क्यों आता है? इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी से, और नेगेटिव चार्ज क्यों आता है? इलेक्ट्रॉन के एक्सेस होने से, इलेक्ट्रॉन बॉडी को देने पर। पॉजिटिव चार्ज कब आएगा? इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी, सॉरी पॉजिटिव चार्ज जब हम बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकालेंगे यानी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी से। और नेगेटिव चार्ज कब आएगा? जब हम बॉडी को इलेक्ट्रॉन देंगे, बॉडी के इलेक्ट्रॉन देने पर बॉडी पे कौन सा चार्ज आता है? नेगेटिव चार्ज। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाएंगे और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है। चार्ज के बारे में पढ़ा रहा हूँ पूरा। अगला लिखो, charge is a scalar quantity. Charge कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है। चार्ज कैसी क्वांटिटी है बेटा? बोलेंगे स्केलर क्वांटिटी है। आगे लिखो, charge is transferable but is always conserved. Charge एक बॉडी से दूसरी बॉडी में तो जा सकता है लेकिन कंजर्व रहता है, टोटल चार्ज हमेशा कांस्टेंट रहेगा। चार्ज इज ट्रांसफरेबल, बहुत ध्यान से नोट्स बनाइए, but is always conserved. Charge is transferable but is always conserved. Charge is transferable but is always conserved. Charge is transferable but is always conserved. आगे बेटा, the mass of a body changes after being charged. Important point है, ध्यान रखना। The mass of a body changes after being charged. The mass of a body changes after being charged. किसी भी बॉडी को चार्ज करोगे तो उसका मास चेंज होगा। अब मान लो इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो यानी बॉडी पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, इलेक्ट्रॉन के निकलने से मास भी थोड़ा कम होगा, तो पॉजिटिव चार्ज यानी मास में कमी दिखाई देगी। और नेगेटिव चार्ज कब आता है बॉडी पे? जब आप इलेक्ट्रॉन देते हो, तो इलेक्ट्रॉन आप दे रहे हो तो इलेक्ट्रॉन का मास ऐड हो जाएगा, तो नेगेटिव चार्ज यानी बॉडी का मास बढ़ जाएगा। पॉजिटिव चार्ज यानी क्या, याद रखो, decrease in mass. Positive charge है किसी बॉडी का तो क्या होगा, उसका मास कम होगा, मास ऑफ बॉडी डिक्रीजेस। और नेगेटिव चार्ज है, समझ रहे हो ना, नेगेटिव चार्ज यानी हमने इलेक्ट्रॉन दिए तो उतना मास ऐड हो गया, यानी मास ऑफ बॉडी इंक्रीजेस।
पॉजिटिव चार्ज अगर बॉडी पे है तो बॉडी का मास कम होगा, नेगेटिव चार्ज अगर बॉडी पे है तो बॉडी का मास बढ़ेगा। पॉजिटिव चार्ज थोड़ा समझ के करिए, सब समझ में आएगा। अब सवाल उठता है बेटा, एक किसी चार्ज को, ये सब पे क्वेश्चंस बनेंगे, किसी चार्ज को किसी अनचार्ज बॉडी के कांटेक्ट में लाएं तो अनचार्ज बॉडी पे भी चार्ज इंड्यूस हो जाता है। क्या कह रहा हूं मैं, किसी भी चार्ज बॉडी को किसी अनचार्ज बॉडी के पास लाएं तो अनचार्ज बॉडी पर भी चार्ज इंड्यूस हो जाता है। अनचार्ज बॉडी पर भी चार्ज इंड्यूस हो जाता है। अनचार्ज बॉडी पर भी चार्ज इंड्यूस हो जाता है। कैसा वो मैं बता रहा हूँ, पहले ये नोट कीजिए। आगे लिखो, if a charge body is brought near an uncharged body, if a charge body is brought, electricity बहुत अच्छे से कीजिए, near an uncharged body, near an, क्या लिखा है बेटा, if a charge body is brought near an uncharged body, the charge body will attract opposite charge and repel similar charge. अभी सब समझाऊंगा। The charge body will attract opposite charge, मतलब समझा रहा हूं अभी, and repel similar charge. होता क्या है, ये कोई बॉडी है, ये सपोज करो एज है, इस पे पॉजिटिव चार्ज है, इसको किसी अनचार्ज बॉडी के पास लाए तो क्या होगा, ये इस अनचार्ज बॉडी के अपोजिट चार्ज को, मतलब यहाँ यहाँ नेगेटिव इकट्ठा हो जाएगा। क्यों? पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव को खींचता है, तो जो पास वाली सरफेस है उस पर नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा अपने आप। जो पास वाली सरफेस है सारा नेगेटिव यहाँ आ जाएगा, क्यों? पॉजिटिव इसे अट्रैक्ट करेगा और सारा पॉजिटिव पॉजिटिव से दूर चला जाएगा, और सारा पॉजिटिव पॉजिटिव से क्या चला जाएगा, दूर चला जाएगा। इस तरह की बॉडी हो जाएगी। किसी पॉजिटिव चार्ज को हम कहाँ लाए, किसी अनचार्ज बॉडी के पास, तो क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज के कारण पॉजिटिव चार्ज किसको अट्रैक्ट करता है, नेगेटिव को। तो जो अनचार्ज बॉडी है उसकी इस तरफ की सरफेस पे, क्लोज वाली सरफेस पे नेगेटिव चार्ज आया और दूर वाली सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज आया। अब अगर आप, अब अगर आप इसकी अर्थिंग कर दो बॉडी की, तो अर्थ की खास बात होती है, ये अर्थिंग ऐसे दिखाते हैं।
कि अर्थ से इलेक्ट्रॉन निकल के सारे पॉजिटिव चार्ज को खत्म कर देते हैं। अर्थ ये मान लो कि सारा पॉजिटिव चार्ज अपने में खींच लेता है तो पूरी बॉडी पे फिर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। अगर इस बॉडी की हम अर्थिंग कर देंगे, पॉजिटिव चार्ज अर्थ में गया और पूरी बॉडी की सरफेस पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। कुछ इस तरह का होगा अगर अर्थिंग करते हो तो। अर्थिंग नहीं करते हो, अर्थिंग नहीं करते हो तो कुछ इस तरह का रहेगा। पास वाली सरफेस पे नेगेटिव चार्ज, ऐसा क्यों? पॉजिटिव चार्ज ने नेगेटिव चार्ज को खींचा और दूर वाली सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज। इस तरह से चार्ज एक्यूमुलेट हो जाते हैं, इस तरह से चार्ज एक्यूमुलेट हो जाते हैं। आगे लिखो, charge is invariant. Charge is, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, invariant that is independent of velocity. Invariant का मतलब क्या होता है? That is independent of velocity. Charge क्या होता है? इनवेरिएंट होता है। इनवेरिएंट यानी वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता। चार्ज क्या होता है? इनवेरिएंट होता है। इनवेरिएंट यानी वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता। आगे लिखो बेटा, the presence of charge on a body is detected by electroscope. The presence of charge on a body is detected. काफी Theory हो रही है बेटा, लिख लीजिए। जितने अच्छे से इलेक्ट्रिसिटी करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी के मान लीजिए 12 से 15 क्वेश्चन रहेंगे आपके पेपर में, तो इलेक्ट्रिसिटी में एक चेन चलती है। अभी हो सकता है आपको ओरल लग रहा हो, लेकिन ये पूरी एक चेन चलेगी। ये अगर आपका वीक रह गया तो आगे आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो हेडिंग क्या, क्या है? The presence of charge on a body is detected by electroscope. Electroscope क्या होता है? इस तरह की रहती है और इसमें दो गोल्ड लीव्स लगी रहती हैं। ये सब तो बस पता होना चाहिए। इस तरह की एक बॉडी रहती है, इसमें क्या लगी रहती है? गोल्ड लीफ लगी रहती है और ये इसका मेटेलिक नॉब रहता है। ठीक है, तो करते क्या है, ध्यान से सुनना कि हम जो भी बॉडी जिस पे हमें चार्ज डिटेक्ट करना है उसको इसके क्लोज लाते हैं। ये चार्ज कोई बॉडी है, इसके चार्ज को हमें डिटेक्ट करना है कि इस पे चार्ज है कि नहीं, तो इसे हम क्या लाएंगे, मेटेलिक हैंडल के पास लाएंगे। मेटेलिक हैंडल के पास लाने पर इस हैंडल में भी चार्ज इंड्यूस होगा। ये गोल्ड लीव्स लगी हैं, ये और वो क्या है, गोल्ड लीव्स।
तो क्या होंगी? चार्ज इंड्यूस होने के कारण ये गोल्ड लीव्स या तो रिपेल होंगी या एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी। तो जो चार्ज का चार्ज जो होता है बॉडी पे, ये प्रोपोर्शनल होगा इनके कन्वर्जेंस या डाइवर्जेंस के। मतलब अगर ये कम हिल रही है तो हम कहेंगे बॉडी पे कम चार्ज है, अगर इनमें अट्रैक्शन या रिपल्शन ज़्यादा हो रहा है तो हम कहेंगे बॉडी पे ज़्यादा चार्ज है। तो चार्ज प्रोपोर्शनल होता है किसके? डिग्री ऑफ कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस, डिग्री ऑफ कन्वर्जेंस और divergence of gold leaves. Charge किसके प्रोपोर्शनल होता है? डिग्री ऑफ कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस ऑफ गोल्ड लीव्स। याद रखिए चार्ज को कैसे डिटेक्ट करते हैं, एक इंपॉर्टेंट चीज अभी बताने वाला हूँ। चार्ज को कैसे डिटेक्ट करते हैं? डिग्री ऑफ कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस ऑफ गोल्ड लीव्स। अगर बॉडी पे चार्ज ज़्यादा होगा, चार्ज किस पे बात हो रही है? चार्ज ऑन अ बॉडी। अगर बॉडी पे ज़्यादा चार्ज होगा तो गोल्ड लीव्स ज़्यादा फैलेंगी या पास आएंगी, अगर बॉडी पे कम चार्ज होगा तो गोल्ड लीव्स में ये डिग्री कम होगा। क्लियर है? आगे बेटा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का चार्ज याद रख लो, मास याद रख लो, है ना, न्यूमेरिकल्स में लगेगा। लिखो charge of electron, charge of electron 1.6 into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, निगेटिव चार्ज होता है ना। चार्ज ऑफ प्रोटॉन बोलो, ब्लैक पेन ही कर लूं, चार्ज ऑफ प्रोटॉन बोलो सेम, लेकिन पॉजिटिव आ जाएगा। 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का positive charge. Charge of neutron बोलो, न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता, जीरो। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज, अल्फा पार्टिकल का चार्ज याद रख लो। जब आप सवाल करने बैठोगे तो अल्फा पार्टिकल की बात बहुत बार होगी, तो अल्फा पार्टिकल का चार्ज होता है प्रोटॉन के चार्ज का डबल। अल्फा पार्टिकल का चार्ज कितना होता है? प्रोटॉन के चार्ज का डबल। तो चार्ज ऑफ अल्फा पार्टिकल भी याद रख लो, ये होता है two times the charge of proton, यानी two into one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, यानी आ जाएगा three point two into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो मिनिमम इन चारों के तो आपको चार्ज याद रखने ही है। इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है? 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का नेगेटिव चार्ज। प्रोटॉन का चार्ज कितना होता है? 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का पॉजिटिव चार्ज। न्यूट्रॉन का चार्ज कितना होता है? जीरो। अल्फा पार्टिकल का चार्ज कितना होता है? प्रोटॉन के चार्ज का डबल। अल्फा पार्टिकल का चार्ज कितना होता है? प्रोटॉन के चार्ज का डबल, यानी 3.2 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। मास याद रख लो सारों के।
मास ऑफ इलेक्ट्रॉन बोलो, क्यों मास क्यों याद रखो, मैंने आपको बताया है कि चार्ज ट्रांसफर होने से मास भी बदलता है। अगर बॉडी पे पॉजिटिव चार्ज है तो उसका मास में कमी आएगी, अगर बॉडी पे नेगेटिव चार्ज है तो उसका मास बढ़ेगा। तो मास रिलेटेड न्यूमेरिकल्स करने में आपको मास की बातें करनी पड़ेंगी। इलेक्ट्रॉन का मास बोलो 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन किलोग्राम, ये मिनिमम मास होता है, इससे छोटा कोई मास नहीं होता। 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन के जी। मास ऑफ प्रोटॉन बोलो 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम, ये सब याद होने चाहिए। मास ऑफ न्यूट्रॉन बोलो 1.66 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। और फिर वही मास ऑफ अल्फा पार्टिकल याद रख लो। चार्ज कितना था अल्फा पार्टिकल का? प्रोटॉन का डबल। मास कितना होता है अल्फा पार्टिकल का? प्रोटॉन का चार गुना। चार्ज कितना होता है अल्फा पार्टिकल का? प्रोटॉन का डबल। और मास कितना होता है अल्फा पार्टिकल का? प्रोटॉन का चार गुना। Four times the mass of proton. याद रखिएगा ये सब तो है ना। तो ये इंटू कर दो, four into one point six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, तो ये हो गया सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। तो मिनिमम आपको इतना तो याद होना चाहिए। तीनों एलिमेंट्री पार्टिकल्स ले लीजिए, अल्फा पार्टिकल ले लीजिए, तीनों एलिमेंट्री पार्टिकल्स की बातें कर लो, अल्फा पार्टिकल की बातें कर लो। इलेक्ट्रॉन का चार्ज 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का नेगेटिव, प्रोटॉन का चार्ज 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम का पॉजिटिव, न्यूट्रॉन का चार्ज जीरो, अल्फा पार्टिकल का चार्ज प्रोटॉन का दुगना। मास बोलो इलेक्ट्रॉन का बोलो 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन किलोग्राम, प्रोटॉन का मास बोलो 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम, न्यूट्रॉन का मास बोलो 1.66, चार्ज नहीं था लेकिन मास है, इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। और अल्फा पार्टिकल का मास बोलो प्रोटॉन का चार गुना। अल्फा पार्टिकल का मास बोलेंगे बेटा, बोलेंगे प्रोटॉन का चार गुना। अल्फा पार्टिकल का मास बोलेंगे कितना होता है? प्रोटॉन का चार गुना। अल्फा पार्टिकल का मास कितना होता है बेटा? बोलेंगे प्रोटॉन का चार गुना, चार गुना। अगला लिखो, distribution of charge on parallel plates. ये कंसेप्ट भी याद रखो। सिंपल सा केस बता देता हूँ। ये दो प्लेटें हैं, ये प्लेट P, ये प्लेट Q। तो इसके आउटर सरफेस को मैंने कहा है A, इसके इनर सरफेस को कहा है मैंने B, इसकी इनर सरफेस को कहा है मैंने C और इसकी आउटर सरफेस को मैंने कहा है D। चार सरफेसेस की बात करेंगे बहुत ध्यान से, ये कंसेप्ट भी बहुत काम में आता है। ए क्या है? Outer surface of plate P, B क्या है? Inner surface of plate P, C क्या है? Inner surface of plate Q और डी क्या है? Outer surface of plate Q। Clear है? Q1 हम दे देते हैं charge given to plate P। Q1 मान लो हमने क्या कर दिया, charge given to plate P। Plate P को हमने Q charge दिया, Q1 charge दिया और Q2 मान लो किसे दिया, charge given to plate Q। Plate P को हमने कितना चार्ज दिया, Q1 charge दिया और प्लेट Q को हमने कितना चार्ज दिया, Q2 charge दिया। तो हमसे पूछते हैं बेटा कि इसकी बाहर की सरफेस पे कितना चार्ज होगा, इसकी बाहरी सर अंदर वाली सरफेस पे कितना चार्ज होगा, इसकी अंदर वाली सरफेस पे कितना चार्ज होगा, इसकी बाहर वाली सरफेस पे कितना चार्ज होगा। चलिए, यानी चार जगह हमें चार्ज निकालना है, ए पे, बी पे, सी पे, डी पे। तो आउटर सरफेस का चार्ज निकालना आसान है, आउटर सरफेस का, यानी पहले हम बात कर रहे हैं ए और डी की, है ना, दोनों सरफेस के आउटर सरफेस का एक साथ निकल सकता है। Charge on outer surface of P and Q, दोनों का, मतलब P पे भी इतना होगा, Q पे भी इतना होगा, लेकिन शर्त क्या है, बात किसकी कर रहे हैं, आउटर सरफेस की। तो बड़ा आसान है कि दोनों चार्जों का मीन निकाल लो, Q1 plus Q2 by two. Outer surface पे चार्ज कैसे निकालते हैं, दोनों चार्जों का mean, Q1 plus Q2 by two. Inner surface में थोड़ी दिक्कत है, आउटर सरफेस का तो बड़ा आसान सा रूल है, दोनों चार्ज को जोड़ो, दो से डिवाइड करो, दोनों चार्ज को जोड़ो, दो से डिवाइड करो। अब हम निकाल रहे हैं charge on inner surface of P। बहुत ध्यान से समझना, प्लेट P की इनर सरफेस पे कितना चार्ज है, इसको दिया कितना चार्ज है बेटा, Q1। इस तरफ कितना आया, इसका टोटल चार्ज है बेटा Q1। इधर आया, खुद ही आप बताओगे, इधर आ गया Q1 plus Q2 by two और इधर आ गया x। मान लो मुझे x निकालना है, टोटल चार्ज मैंने प्लेट को कितना दिया, Q1, इस तरफ कितना आ गया Q1 plus Q2 by two, तो बचा हुआ उस तरफ आएगा, तो x is equal to क्या हो जाएगा, खुद बोलो तो Q one में से Q one plus Q two by two घटा दो। फिर से समझ लो, टोटल चार्ज मैंने कितना दिया Q one. आउटर पे कैसे निकालते हैं? आउटर का तो बिल्कुल सिंपल है, दोनों चार्जों को जोड़ो, दो से डिवाइड करो। अब इनर का कैसे निकालेंगे, ध्यान से सुनना। टोटल चार्ज दिया है Q1, इधर आ गया Q1 plus Q two by two, तो बचा हुआ इधर आएगा, तो x is equal to क्या हो जाएगा Q one minus Q one plus Q two by two, तो ये हो जाएगा two Q one minus Q one minus Q two by two, तो ये आ जाएगा Q one minus Q two by two, Q one minus Q two by two. क्या आ जाएगा बेटा, बोलेंगे Q one minus Q two by two. क्या आ जाएगा Q one minus Q two by two, क्या आ जाएगा Q one minus Q two by two. इसी तरह का बेटा अब इस प्लेट को सोचो, टोटल चार्ज कितना दिया था Q टू, इस सरफेस पे कितना आया Q one plus Q two by two, और इस सरफेस पे कितना आया वो निकालना है, तो वाई नाम दे देते हैं। प्लेट क्यू की बात सोच बारे में सोचिए, प्लेट क्यू को पास हम मैंने कितना चार्ज दिया था Q टू, बाहर वाली सरफेस पे कितना आया Q one plus Q two by two, और अंदर वाली सरफेस पे कितना आया नाम दे देते हैं वाई। तो मुझे बताओ वाई कैसे निकलेगा, मुझे बताइए वाई कैसे निकलेगा, मुझे बताइए वाई कैसे निकलेगा। बड़ा आसान, टोटल चार्ज में से ये घटा दो, क्या निकालना है charge on inner surface of Q. तीसरी और आखिरी चीज, charge on inner surface of Q कैसे आएगा बेटा, y equal to Q two में से Q one plus Q two by two घटा दो। Q2 में से दिख रहा है ना, टोटल चार्ज Q2 था, Q one plus Q two by two मिल गया बाहर वाली सरफेस को, तो अंदर वाली सरफेस को कितना मिलेगा Q two minus Q one plus Q two by two. तो इसे अच्छे से लिख दो, तो two Q two minus Q one minus Q two by two, तो ये आ गया minus Q one plus Q two by two, minus common ले लो, Q one minus Q two by two, minus common ले लो, Q one minus Q two by two. तो अंदर वाली सरफेस को इतना चार्ज मिलेगा। होप आपको सारा कंसेप्ट समझ में आया। Q one minus clear लिख दूं Q two by two.
होप आपको कंसेप्ट समझ में आया। बाहरी सरफेस पे निकालना हो तो क्या करो, चार्जों को जोड़ दो, दो से डिवाइड कर दो, चार्जों को जोड़ दो, दो से डिवाइड कर दो। क्लियर है? Q one plus Q two by two इधर, Q one plus Q two by two इधर। अब इस पे टोटल चार्ज कितना है, क्यू वन, बाहर कितना आ गया Q one plus Q two by two, तो अंदर कितना आएगा, क्यू वन में से घटा दो Q one plus Q two by two, तो Q one minus Q two by two. इसी तरह से इसकी बातें करो, बाहर कितना है Q one plus Q two by two, total कितना है क्यू टू, तो कितना आएगा अंदर Q two minus Q one plus Q two by two. तो ये आपका कंप्लीट हुआ चार्ज यानी लेसन का इंट्रोडक्शन। अब धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे। एक बार जल्दी से क्विक रिवीजन, बहुत देर से चल रहा था। चार्ज यानी वो प्रॉपर्टी जिसके कारण पास रखी दो वस्तुएं एक दूसरे को अट्रैक्ट या रिपेल करती हैं। यूनिट इसकी क्या होती है, कूलम। एक और यूनिट क्या होती है, स्टैट कूलम। रिलेशन क्या होता है, one coulomb is equal to three into ten की पावर नाइन स्टैट कूलम। एक और यूनिट होती है faraday, one faraday equal to क्या होता है, ninety six thousand five hundred coulomb. Charge दो तरह का होता है, पॉजिटिव चार्ज या नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज यानी इलेक्ट्रॉन की कमी, नेगेटिव चार्ज यानी इलेक्ट्रॉन की अधिकता। पॉजिटिव चार्ज है मतलब मास भी कम है बॉडी का नेचुरल मास से, और नेगेटिव चार्ज है यानी बॉडी का मास नॉर्मल से ज़्यादा है। क्लियर है? चार्ज स्केलर होता है, चार्ज ट्रांसफरेबल तो होता है लेकिन हमेशा कंजर्व होता है। पॉजिटिव चार्ज यानी मास में आई कमी, नेगेटिव चार्ज यानी मास में बढ़ोतरी। अगर किसी चार्ज बॉडी को किसी अनचार्ज बॉडी की तरफ लाते हैं तो जो पास वाली सरफेस होती है उस पर अपोजिट चार्ज इंड्यूस होता है, जो दूर वाली सरफेस होती है उस पर सिमिलर चार्ज इंड्यूस होता है। पॉजिटिव को ला रहे हैं तो यहाँ नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव। अगर इसकी अर्थिंग कर दें, पॉजिटिव चार्ज अर्थ में चला जाएगा, नेगेटिव नेगेटिव बचेगा। चार्ज इनवेरिएंट होता है, इनवेरिएंट यानी वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता। चार्ज इनवेरिएंट होता है, इनवेरिएंट यानी वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता। चार्ज को डिटेक्ट कैसे करते हैं बॉडी के चार्ज को? इलेक्ट्रोस्कोप की हेल्प से। उसमें कुछ गोल्ड लीव्स लगी रहती हैं तो वो फैलती हैं या सुकड़ती हैं, तो जिस एक्सटेंट से वो फैलेंगी या सुकड़ेंगी वो प्रोपोर्शनल होगा बॉडी के चार्ज के। क्लियर है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और अल्फा पार्टिकल का चार्ज याद रखो, बता दिया है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और अल्फा पार्टिकल का मास याद रखो, काफी टाइम दिया था इस पे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। आउटर सरफेस पे चार्ज निकालना हो तो दोनों चार्ज को जोड़ो, दो से डिवाइड करो और इनर सरफेस पे कुछ इस तरह से निकालते हैं। क्लियर है? तो चार्ज बहुत ध्यान से पढ़िएगा। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बढ़ते हैं, अब क्या आएगा, हेडिंग डालो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, देख लेते हैं। हाँ वही है क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज।
क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, अब फॉर्मूला आएगा एक। चार्ज का क्वांटाइजेशन ये कहता है कि किसी भी बॉडी पे मिनिमम कितना चार्ज हो सकता है। कोई बॉडी है हमारे पास, उस पर कितना चार्ज हो सकता है, या तो इलेक्ट्रॉन के बराबर, इलेक्ट्रॉन से छोटा कोई चार्ज नहीं होता, या तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर या उसका सिंपल मल्टीपल, यानी दुगना, तिगुना, चार गुना, सौ गुना, फ्रैक्शन में नहीं होगा कि ढाई गुना, साढ़े तीन गुना, पौने पाँच गुना, ऐसा नहीं होगा। या तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर होगा या उसका सिंपल मल्टीपल होगा। तो चार्ज ऑन अ बॉडी कितना होता है, बिल्कुल शॉर्ट में लिखिए चीजों को, either equal to the charge of electron or a simple multiple of it or a simple multiple of it. किसी भी बॉडी पे कितना चार्ज होता है, या तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर या उसका सिंपल मल्टीपल। अब एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है बेटा, ई, एन इलेक्ट्रॉनों का चार्ज कितना होगा, एन ई। तो फॉर्मूला आ जाता है क्यू बराबर एन ई। पहला फॉर्मूला आ गया बेटा इलेक्ट्रिसिटी का, बहुत ध्यान से पढ़िए, सारी चीजें एक दूसरे से जुड़ी हैं। किसी भी बॉडी पे कितना चार्ज होता है, या तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर या उसका सिंपल मल्टीपल। अब एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज अगर ई है तो एन इलेक्ट्रॉनों का चार्ज कितना होगा, एन ई। एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज अगर ई है तो एन इलेक्ट्रॉनों का चार्ज कितना होगा, एन ई। फॉर्मूला क्या आ गया, Q equal to N E. यहाँ क्यू क्या बता रहा है, total charge on a body. N यहाँ पर क्या बता रहा है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ई यहाँ पर क्या है, चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन। ये फिक्स होता है बेटा वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। अभी पढ़ के आ रहे हैं और क्लियर लिख देता हूँ, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। किसी भी बॉडी पे कितना चार्ज होता है, या तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर या उसका सिंपल मल्टीपल। किसी भी बॉडी पे कितना चार्ज होता है, या तो इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर या उसका सिंपल मल्टीपल। क्लियर है? फॉर्मूला क्या आ गया बेटा, बोलेंगे Q equals to N E. Q यहाँ पर क्या है, बॉडी पे लगने वाला टोटल चार्ज, एन यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और ई यहाँ पर क्या है, चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन। कितना होता है वन इलेक्ट्रॉन का चार्ज, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। मेरे साथ साथ याद करते हुए आगे बढ़ना है। क्लियर है? Crash Course का मतलब ही ये है।
आगे लिखो कूलम्स इनवर्स स्क्वायर लॉ। यह हमें बताएगा दो चार्जों के बीच में फोर्स कितना लगता है। यह हमें किसके बारे में बताता है? फोर्स बिटवीन चार्जेस के। कहानी किससे? कुछ नहीं, ध्यान से समझिए। दो चार्जों अगर मेरे पास Q1 और Q2 और R के डिस्टेंस पे हो, दो चार्जों मान लो ये A पे है ये B पे और सिमिलर चार्ज है मान लो, दो चार्ज हैं, क्या कितना है बेटा Q1 और Q2 और R के डिस्टेंस पे हो तो इनके बीच में क्या लगता है? इलेक्ट्रिकल फोर्स लगता है। F यानी किसकी बात हो रही है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की। तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है बेटा दो चार्जों के बीच में, वो प्रोपोर्शनल होता है प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस के, यानी Q1 इंटू Q2 के। दो चार्जेस के बीच में जो फोर्स लगता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है? प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस के, और किसके उल्टा चलता है? स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस के। नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हो, नाइन्थ क्लास में बस चार्ज की बजाय मास था और लॉ का नाम था न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। इलेवेंथ में भी पढ़ा है न्यूटन का ग्रेविटेशन का लॉ, तो उसी तरह से दो चार्जों के बीच में जब कोई फोर्स लगता है तो किसके प्रोपोर्शनल होगा वो? Q1 Q2 के, और किसके उल्टा चलेगा? आर स्क्वायर के। दो चार्जों के बीच में जो फोर्स लगेगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा? Q1 Q2 के, और किसके उल्टा चलेगा? आर स्क्वायर के। दोनों को मिला दो, बहुत ध्यान से कीजिएगा, हो सकता है आपको कम चीजें पता हो। एफ प्रोपोर्शनल टू आ जाएगा Q1 Q2 by R square, constant क्या लगेगा? One by four pi epsilon, इसे एप्सिलॉन प्रोनाउंस करते हैं, ई जैसा बनाते हैं, one by four pi epsilon Q one Q two by R square. F is equal to क्या हो जाएगा? One by four pi epsilon, ये कांस्टेंट लगा, प्रोपोर्शनल साइन को हटाया तो one by four pi epsilon Q one Q two by R square. ये जो एप्सिलॉन होता है ये दो लोगों से मिलकर बना होता है, किस किस से? एप्सिलॉन नॉट एप्सिलॉन आर। बहुत ध्यान से नोट्स बनाना बेटा। Q one Q two by R square. Epsilon किससे मिलकर बना होता है? एप्सिलॉन दो लोगों से मिलकर बना होता है, epsilon naught epsilon R, Q one Q two by R square. Epsilon R को कभी कभी के भी कहते हैं। ये हो जाएगा one by four pi epsilon naught K Q one Q two by R square. सबको अभी नाम देंगे। सबसे पहले कांस्टेंट क्या लगा? One by four pi epsilon. Epsilon की जगह क्या लिखा? Epsilon naught epsilon R. Epsilon R को कभी कभी किससे लिखते हैं? के से भी लिखते हैं। अब ज़्यादातर चार्ज कहाँ रखे रहेंगे? हवा या वैक्यूम में। तो लिखो फॉर एयर और वैक्यूम, ज़्यादातर चार्जेस कहाँ रखे रहेंगे? हवा या वैक्यूम में। क्या लिखो? फॉर एयर या वैक्यूम। फॉर्मूला हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. Formula क्या हो जाएगा? One by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. अब ये one by four pi epsilon naught की वैल्यू फिक्स होती है, one by four pi epsilon naught की वैल्यू फिक्स होती है। यहाँ लिख दे रहा हूँ हवा या वैक्यूम के लिए के की वैल्यू वन होती है। क्यों वन होती है अभी समझेंगे। हवा या वैक्यूम के लिए के की वैल्यू वन होती है। फॉर्मूला क्या आ गया? One by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. अब ये one by four pi epsilon naught की वैल्यू फिक्स होती है नाइन इंटू टेन की power nine Q one Q two by R square. One by four pi epsilon naught की वैल्यू फिक्स होती है, कितनी फिक्स होती है बेटा? नाइन इंटू टेन की power nine Q one Q two by R square. One by four pi epsilon naught की वैल्यू फिक्स होती है, कितनी होती है? नाइन इंटू टेन की power nine Q one Q two by R square. देख लीजिए, देख लीजिए जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगा दो चार्जेस के बीच में वो किसके प्रोपोर्शनल है? क्यू वन क्यू टू के प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस के, और किसके उल्टा चलेगा? स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस के, दूरी के वर्ग के। दोनों को मिला दिया तो एफ प्रोपोर्शनल टू क्या आ गया? Q one Q two by R square. तो एफ इज इक्वल टू क्या लगा? कांस्टेंट, याद रखो one by four pi epsilon Q one Q two by R square. Epsilon दो लोगों से मिलकर बना है, याद रखो एप्सिलॉन not epsilon R से, और एप्सिलॉन आर को कभी कभी के भी लिख सकते हैं। क्लियर है? फॉर्मूला आ गया one by four pi epsilon naught K Q one Q two by R square. हवा या वैक्यूम के लिए के की वैल्यू वन होती है तो फॉर्मूला आ गया one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square, और इसकी वैल्यू फिक्स होती है नाइन इंटू टेन की power nine Q one Q two by R square. याद रखिएगा। अब सबको जरा नाम दे दीजिए, सब कांस्टेंट है। एप्सिलॉन कहलाता है permittivity of a medium, permittivity of a medium. Epsilon क्या कहलाता है? Permittivity of a medium. ये एक तरह का कांस्टेंट है, इसके दो टुकड़े होते हैं, दो पार्ट होते हैं, एप्सिलॉन not epsilon R, मतलब एक फिक्स पार्ट एक वेरिंग पार्ट। कुल मिला के ये कि एप्सिलॉन को कहते हैं परमिटिविटी ऑफ अ मीडियम। फिर बात करेंगे एप्सिलॉन नॉट की, ये कहलाता है absolute permittivity, A B S O L U T E, absolute permittivity. बहुत ध्यान से नाम लिखिए सबके। इसकी वैल्यू फिक्स होती है eight point eight six, eight point eight six into ten की power minus twelve coulomb square, unit समेत याद रखिएगा, अपॉन न्यूटन मीटर स्क्वायर। इससे इसके डायमेंशन भी निकल सकते हैं।
कैसे लिखा लिखा ली देता हूं अभी, या फिर 8.86 इंटू टेन की power minus twelve farad per metre. बहुत ध्यान से नोट्स बनाइएगा, इसकी दो यूनिट आपको रटना है एप्सिलॉन नॉट की। 8.86 इंटू टेन की power minus twelve coulomb square upon newton metre square, या फिर 8.86 इंटू टेन की power minus twelve farad per metre. 8.86 into ten की power minus twelve coulomb square by newton metre square, या 8.86 इंटू टेन की power minus twelve farad per metre. Dimensions निकाल लेना यार एप्सिलॉन नॉट के। डायमेंशंस क्या हो जाएंगे? कूलम स्क्वायर। चार्ज के डायमेंशन होते हैं 80, याद रखो। चार्ज होती है करंट इंटू टाइम, क्यू बराबर I T, ninth class से पढ़ ले हो। करंट को ए लिखते हैं, टाइम को टी लिखते हैं। तो चार्ज के डायमेंशन क्या होते हैं? 80। तो चार्ज स्क्वायर क्या हो जाएगा? A square T square. Newton यानी क्या? M L T minus two, और, और, और मीटर स्क्वायर यानी क्या? L square. Coulomb square की जगह क्या लिखा है? A square T square. Newton यानी फोर्स, फोर्स के डायमेंशन क्या होते हैं? M L T minus two, और मीटर स्क्वायर यानी एल स्क्वायर। तो ये आ गया M minus one L minus three, दिख रहा हो तो टी क्यूब पूछे जाते हैं बेटा ए स्क्वायर। ये होते हैं एप्सिलॉन नॉट या एप्सिलॉन, दोनों के डायमेंशंस। इसके ये एप्सिलॉन की भी बात करें तो units and dimensions are same as epsilon naught. तो परमिटिविटी की बात हो या एब्सोल्यूट परमिटिविटी की बात हो, है ना, यूनिट्स और डायमेंशन ही लिखा है मैंने, वैल्यू नहीं लिखी है, है ना। ये तो वेरी करेगी, ये फिक्स रहती है। तो यूनिट और डायमेंशन चाहे बात करें एप्सिलॉन की, चाहे बात करें एप्सिलॉन नॉट की, सेम होती है। क्लियर है? और अगली चीज लिखो एप्सिलॉन आर या के, ये कहलाती है रिलेटिव परमिटिविटी या dielectric constant of a medium. Relative permittivity या dielectric constant of a medium, relative permittivity या dielectric constant of a medium, relative permittivity या dielectric constant of a medium, relative permittivity या dielectric constant of a medium. ये क्या है? एप्सिलॉन आर या के। ये एक रेशियो होता है बेटा जिसमें हम हर मीडियम को कंपेयर करते हैं हवा से। मतलब इसका वैल्यू होती है permittivity of medium upon permittivity of air. मतलब हम हर मीडियम को कंपेयर करते हैं हवा से। अब मान लो हम हवा को ही हवा से कंपेयर करें तो इसकी वैल्यू क्या होगी, वन होगी, तो वही हमने लिखी थी। कई लोगों की याद रख लो, फॉर एयर और वैक्यूम अगर हम हवा को ही हवा से कंपेयर करें के की वैल्यू वन आएगी। For pure water, pure water का के याद रख लो, के की वैल्यू एट्टी वन आएगी। और for pure metal, pure metals की के याद रख लो, के की वैल्यू इनफाइनाइट आएगी। अब के के बारे में याद रखो, ये तो क्योंकि एक रेशियो है तो इसकी कोई यूनिट और डायमेंशन नहीं होते एप्सिलॉन आर या के के, नो यूनिट्स एंड डायमेंशंस। बहुत कंफ्यूज करते हैं बेटा, कोई भी यूनिट या डायमेंशन पूछी हो तो आप ये बड़े ध्यान से पढ़ना कि एप्सिलॉन की बातें हो रही हैं कि एप्सिलॉन नॉट की कि एप्सिलॉन आर की। तो एप्सिलॉन और एप्सिलॉन नॉट की तो होती है यूनिट और डायमेंशन, एप्सिलॉन आर के नहीं होते। एप्सिलॉन आर के क्या होते हैं, नो यूनिट्स एंड डायमेंशन, यानी 81, 81 के आगे क्या कुछ नहीं। क्लियर है? ये एक प्योर नंबर मिलेगा आपको। किस किस के याद रखना है, हवा की याद रखो वन, पानी की याद रखो 81, प्योर मेटल की याद रखो इनफाइनाइट। ये कंप्लीट हुआ कूलम्स लॉ। थोड़ा सा तेज करना पड़ेगा, स्लो जा रहा है काफ़ी। ये फोर्स के बारे में बताता है, कांस्टेंट क्या लगा, one by four pi epsilon, epsilon दो लोगों से मिलकर बना है, epsilon naught epsilon R, epsilon R को कभी कभी के से भी लिखते हैं। हवा या वैक्यूम की बात करें तो के की वैल्यू वन होती है, अभी समझ में आई क्यों। फॉर्मूला हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square, इसकी वैल्यू आएगी नाइन इंटू टेन की power nine Q one Q two by R square. Epsilon क्या कहलाता है, permittivity of medium. Epsilon naught क्या कहलाता है, एब्सोल्यूट परमिटिविटी, इसकी वैल्यू फिक्स होती है eight point eight six into ten की power minus twelve coulomb square by newton metre square या दूसरी unit farad per metre. Dimension हमने निकाल ली है। एप्सिलॉन आर या के क्या कहलाता है, रिलेटिव परमिटिविटी या dielectric constant of a medium. ये एक रेशो होता है जिसमें हम मीडियम की परमिटिविटी को कंपेयर करते हैं हवा की परमिटिविटी से। मान लो हवा को ही हवा से कंपेयर करेंगे तो आंसर क्या आएगा, वन। प्योर मेटल का होता है इन्फिनिटी, प्योर वाटर का होता है एट्टी वन। क्लियर है? अब ये के समझ में नहीं आ रहा बेटा, के समझ में नहीं आ रहा, तो अगली हेडिंग डालिए, मिस, मिसिंग है, मिसिंग है, चलिए यहीं कर लेते हैं। डेफिनेशन ऑफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, अगला क्वेश्चन लिखिए, डेफिनेशन ऑफ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के। बस ध्यान रखिए क्या करना है। Definition of dielectric constant bracket में के, डेफिनेशन ऑफ के इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल्स बनते हैं। हम क्या करेंगे, ध्यान से सुनो, दो चार्ज लेंगे, सबसे पहले उन्हें हवा में रखेंगे। तो हवा में रखेंगे तो के की बात नहीं करेंगे, हवा के लिए के क्या होता है, वन होता है। फिर उन्हीं दो चार्जों को किसी मीडियम में रखेंगे, तो मीडियम में रखेंगे तो के की बातें करेंगे, क्योंकि मीडियम का तो के होता है। तो बिल्कुल शॉर्ट में, तो जब हवा में रखेंगे तो क्या इक्वेशन बनेगी, एफ एयर बराबर क्या होता है, one by four pi epsilon naught. K नहीं लगाएंगे, क्यों, क्योंकि हवा में के वन होता है, Q one Q two by R square. ये बात हो गई हवा की। फिर लिखो इन एनी अदर मीडियम, किसी दूसरे मीडियम की बात करो, फोर्स को कहाँ से लिख रहे हैं आप, एफ मीडियम से, तो ये हो जाएगा one by four pi epsilon naught भी और के भी, Q one Q two by R square. जब हमने चार्जों को कहाँ रखा, हवा में रखा तो के नहीं लगाया, और हमने चार्जों को फिर मीडियम में रखा तो के लगाया। हवा में के की बात नहीं करना, मीडियम में के की बात करना है। अब वन को डिवाइड कर दो टू से तो आंसर आ गया, वन को डिवाइड कर दो टू से तो ये कट गया, ये कट गया, के ऊपर जाएगा, के बराबर आ गया, दिख रहा हो तो F air upon F medium. ये होती है के की एक डेफिनेशन। के एक रेशो होता है कि दो चार्जों के बीच में हवा में कितना फोर्स लग रहा है अपॉन उन्हीं दो चार्जों के बीच में मीडियम में कितना फोर्स लग रहा है। के बराबर क्या होता है, F air upon F medium. दो चार्जेस के बीच में हवा में लगने वाला फोर्स अपॉन मीडियम में लगने वाला फोर्स, इस रेशो को कहते हैं मीडियम का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। कुल मिला के आपको के का एक फार्मूला रटना है, F air upon F medium. कैसे आया देख लो, जब हवा की बात की तो के नहीं लगाया, जब मीडियम की बात की तो के लगाया, दोनों को डिवाइड कर दिया तो के बराबर आ गया F air upon F medium. K बराबर आ गया, ध्यान रखो, F air upon F medium. K बराबर आ गया ध्यान से F air upon F medium. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं। हेडिंग डालो इलेक्ट्रिक डायपोल। इलेक्ट्रिक डायपोल, अब मेरे पास दो इक्वल और अपोजिट चार्ज रहेंगे। कैसे चार्ज रहेंगे? दो इक्वल और अपोजिट चार्ज, और वो पास पास रखे होंगे, तो इसको कहते हैं इलेक्ट्रिक डायपोल। डायपोल यानी दो पोल। कितने चार्ज होने चाहिए? दो। कैसे होने चाहिए? इक्वल और अपोजिट। और कहाँ रखे होने चाहिए? वो पास पास। तो इस व्यवस्था को कहते हैं इलेक्ट्रिक डायपोल।
Two equal and opposite charges, two equal and opposite charges separated by a short distance, इसको कहते हैं electric dipole. Two equal and opposite charges separated by a short distance. Short distance को टू ए से लिखते हैं। Short distance is represented by two A. हम डायपोल की लेंथ बेटा नॉर्मली टू ए लेते हैं, क्यों? क्योंकि हमें नॉर्मली सेंटर से डिस्टेंस नापना रहेगा, तो टू ए का आधा हो जाएगा ए। मेरे पास दो चार्ज हैं, फिगर बना देता हूं, इक्वल और अपोजिट। एक अगर प्लस क्यू है, एक माइनस क्यू है, और वो पास पास रखे होने चाहिए। एक अगर कौन सा चार्ज है प्लस क्यू है, तो एक कौन सा चार्ज होना चाहिए माइनस क्यू, और दोनों पास पास रखे होना चाहिए। तो इस व्यवस्था को कहते हैं डाइपोल, इस व्यवस्था को कहते हैं इलेक्ट्रिक डाइपोल, और शॉर्ट डिस्टेंस को टू ए से रिप्रेजेंट करते हैं। मेरे पास कितने चार्ज हैं? दो इक्वल और अपोजिट चार्ज हैं। कहाँ रखे हैं बेटा? पास पास रखे हैं। तो इस व्यवस्था को क्या कहते हैं? डाइपोल। अब मैं क्या करूंगा, ध्यान से सुनना, कोई भी एक चार्ज लूंगा और उसे मल्टीप्लाई कर दूंगा डिस्टेंस से, दोनों चार्जों के बीच के डिस्टेंस से, तो निकलेगा डाइपोल मोमेंट। कोई भी एक चार्ज ले लो, क्योंकि दोनों तो बराबर है, प्लस और माइनस तो बस उनका नेचर बता रहे हैं। तो कोई भी एक चार्ज ले लो और उसे मल्टीप्लाई करो डिस्टेंस से, तो निकलेगा dipole moment. Product of one of the charge, product of one of the charge and the shortest distance between the charges, and the shortest distance between charges क्या कहलाएगा? Is called electric dipole moment. P से लिखते हैं इसे, P बराबर होता है Q into two A. P बराबर होता है, याद रखो, Q into two A. Charge को मल्टीप्लाई कर दो किससे? डिस्टेंस से। चार्ज को मल्टीप्लाई कर दो किससे? डिस्टेंस से, दोनों चार्जों के बीच के डिस्टेंस से। क्या निकलेगा बेटा? बोलेंगे इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट। क्या निकलेगा बेटा? बोलेंगे इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट। कैसी क्वांटिटी होती है ये P?
कैसी क्वांटिटी होती है क्या ये पी वेक्टर क्वांटिटी होती है, ध्यान रखना। क्या होती है इसकी डायरेक्शन, क्या होती है इसकी direction? From minus Q to plus Q charge. याद रखिएगा, क्वेश्चंस आए हैं NEET में इस पे। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। क्या होती है इसकी डायरेक्शन? माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ, याद रखिए। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट कैसी क्वांटिटी होती है? वेक्टर क्वांटिटी होती है। क्या होती है इसकी डायरेक्शन? माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट कैसी क्वांटिटी होती है? वेक्टर क्वांटिटी होती है। क्या होती है इसकी डायरेक्शन? माइनस क्यू से प्लस क्यू चार्ज की तरफ। तो ये कंप्लीट हुआ डायपोल। जल्दी से दो इक्वल और अपोजिट चार्ज होने चाहिए और वो पास पास होने चाहिए, तो इस अरेंजमेंट को कहते हैं डायपोल। केस कोई फिर हमने फिगर बनाई, फिर हमने क्या किया, चार्ज को मल्टीप्लाई कर दिया डिस्टेंस से, क्या निकला? Dipole moment. फिर हमने क्या किया, चार्ज को मल्टीप्लाई कर दिया डिस्टेंस से, तो क्या निकला? Dipole moment. कैसी क्वांटिटी है ये? वेक्टर क्वांटिटी है। क्या होती है इसकी डायरेक्शन? माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ। क्या होती, एक वर्ड भी मैं आपको एक्स्ट्रा नहीं बता रहा हूँ कि जो एग्जाम में ना पूछा गया हो, इतना आपको मिनिमम आना चाहिए, बहुत ध्यान से। चलिए आगे बढ़ते हैं। डायपोल हुआ कंप्लीट। अगली हेडिंग डालेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। ब्रैकेट में लिखिए कैपिटल ई और ई के ऊपर लगाओ वेक्टर साइन, ये भी वेक्टर क्वांटिटी होती है। डायपोल मोमेंट भी वेक्टर क्वांटिटी होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी भी वेक्टर क्वांटिटी होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को सुनो बेटा, क्या यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे, मान लो इस पॉइंट पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालना है, तो यहाँ एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज रख दो, तो जो भी मेन चार्ज है वो यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे जो भी फोर्स लगाएगा उसे कहेंगे हम electric field intensity. Unit positive charge पर लगने वाले फोर्स को इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहते हैं। यूनिट पॉजिटिव चार्ज पर लगने वाले फोर्स को इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहते हैं। कैसी क्वांटिटी होती है ये? वेक्टर। क्या डायरेक्शन होती है इसकी? Same as the direction of force, अगर यूनिट पॉजिटिव चार्ज की बात है तो। क्या डेफिनेशन होती है इसकी? Force acting on a unit positive charge. इसका एक फॉर्मूला आ गया, E is equal to force per unit charge F by Q। पूरा लिख देता हूं, फोर्स अपॉन चार्ज।
E is equal to क्या होता है? F by Q. फार्मूले आने लगे हैं बेटा इलेक्ट्रिसिटी में, ध्यान रखना, कई फार्मूले आ गए, लास्ट में मैं फार्मूले रिवाइज करवा दूंगा। तो यूनिट पॉजिटिव चार्ज पर लगने वाले फोर्स को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहते हैं। यूनिट पॉजिटिव चार्ज पर लगने वाले फोर्स को क्या कहते हैं? Electric field intensity. तो E इक्वल टू क्या हो गया? फोर्स अपॉन चार्ज, तो F upon Q. E is equal to क्या हो गया? F upon Q, force upon charge. कैसी क्वांटिटी होती है? मैंने अभी बताया, वेक्टर क्वांटिटी होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कैसी क्वांटिटी होती है? Vector quantity. क्या होती है इसकी direction? Same as the direction of force, same as the direction of force acting on a unit positive charge. जो यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे जो फोर्स लग रहा है वही इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन होती है। क्या होती है इसकी एसआई यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड की? इसकी दो यूनिट्स याद रखो, एक तो इसी से याद रखो, newton per coulomb, newton per coulomb या वोल्ट पर मीटर। क्या होती है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की? इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की दो यूनिट्स होती हैं, न्यूटन पर कूलम या वोल्ट पर मीटर। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कहते कैसे हैं? यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे लगने वाले फोर्स को। E इक्वल टू क्या आ गया? F by Q. कैसी क्वांटिटी है ये? वेक्टर क्वांटिटी है। क्या डायरेक्शन होती है इसकी? Same as the direction of force. और क्या यूनिट होती है इसकी? न्यूटन पर कूलम या वोल्ट पर मीटर। क्या यूनिट्स होती हैं इसकी? न्यूटन पर कूलम या वोल्ट पर मीटर। क्या यूनिट्स होती हैं इसकी? न्यूटन पर कूलम या वोल्ट पर मीटर। क्लियर है? अब इसका एक फार्मूला और डिराइव कर लीजिए। ये कोई चार्ज है, ये अपने आसपास क्या प्रोड्यूस करेगा? Electric field. मान लो आर के डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है और पी पॉइंट पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। मान लो आर के डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है और पी पॉइंट पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो डेफिनेशन क्या कहती है कि इस पॉइंट पे मैं यूनिट पॉजिटिव चार्ज रख दूंगा। जहां पर भी आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो ना, वहां यूनिट पॉजिटिव चार्ज रख दो। जहां पर भी आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो वहां यूनिट पॉजिटिव चार्ज रख दो। तो ध्यान से सुनना, ये वाला चार्ज इस वाले चार्ज पे फोर्स लगाएगा, ये वाला चार्ज इस वाले चार्ज पे फोर्स लगाएगा यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे, तो उसी फोर्स को कहेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। उसी फोर्स को कहेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। क्या होता है फोर्स का formula? One by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. इसको भरो, वन बाय फोर पाई, हवा की बातें हो रही हैं। क्यू वन की जगह लिखो बेटा क्यू और क्यू टू की जगह लिखो वन। यूनिट पॉजिटिव चार्ज यानी क्या होता है वन। क्यू वन की जगह लिखो क्यू और क्यू टू की जगह लिखो one upon R square. F equal to क्या हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q by R square, one by four pi epsilon naught Q by R square. और इसी फोर्स को हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड कहेंगे। तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q by R square. ये होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का एक और फॉर्मूला, बहुत लगेगा, ध्यान से देखो। ई इक्वल टू क्या होता है one by four pi epsilon naught Q by R square. तो ये कंप्लीट हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड, ये कंप्लीट हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड, ये कंप्लीट हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड। ये हमने क्या किया, मुझे इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी थी, क्या रख दिया मैंने यहाँ पर यूनिट पॉजिटिव चार्ज। ये वाला चार्ज इस वाले चार्ज पे क्या लगाएगा फोर्स, कितना one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. Q one की जगह क्यू लिखा, क्यू टू की जगह वन लिखा, आर स्क्वायर की जगह आर स्क्वायर लिखा। क्यू टू की जगह वन क्यों लिखा, क्योंकि ये यूनिट है, यूनिट मतलब ही क्या होता है वन होता है। क्यू टू की जगह क्या लिखा, वन क्यों लिखा, क्योंकि यूनिट का मतलब वन होता है। फोर्स आ गया one by four pi epsilon naught Q by R square, और इसी फोर्स को कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड, इसी फोर्स को कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के दो फॉर्मूले आ गए, एक आ गया फोर्स बाय चार्ज, यूनिट हो गई दो, newton per coulomb, volt per metre, direction क्या होती है same as the direction of force, और एक आ गया formula one by four pi epsilon naught Q by R square. धीरे धीरे आगे बढ़ते चलिए, तो ये कंप्लीट हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड। अगली हेडिंग डालिए point of zero intensity. Point of zero intensity, इस पे बेस सवाल NEET में दो या तीन बार आ चुके हैं। क्या होते हैं सवाल मैं आपको समझा रहा हूँ। दो चार्ज दे देते हैं बेटा Q1 और Q2। मान लो कि Q, Q2 बड़ा है Q1 से, मतलब ये छोटा चार्ज है, और दोनों के बीच का डिस्टेंस दे देते हैं, मान लो d डिस्टेंस है। मान लो दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, d है। दो चार्ज दे देंगे आपको, दोनों के बीच का डिस्टेंस दे देंगे, और ये कहेंगे कि इन दोनों चार्ज के बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट है जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। इन दोनों चार्जेस के बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट है जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो है, तो वो आपसे पॉइंट निकालने को कहेंगे, उसकी पोजीशन। तो मान लेंगे कि उसकी पोजीशन पहले वाले चार्ज से एक्स डिस्टेंस पे है, अच्छा, याद रखो कि डिस्टेंस हमेशा छोटे वाले चार्ज से नापना है। अच्छा, बड़े वाले चार्ज से पूछा हो तो कुछ खास नहीं, x निकालने के बाद d में से घटा देना। जब ये डिस्टेंस x है तो ये d माइनस एक्स होगा। तो ये x निकालने को हमें कहते हैं कि ये पॉइंट कहाँ है, कौन सा पॉइंट, जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो है। क्वेश्चन मार्क बना देता हूँ। तो ये x हमें निकालने को कहते हैं। फिर से समझ लो क्वेश्चन का पैटर्न क्या रहेगा। आपको दो चार्ज दे देंगे और इनके बीच में एक ऐसा पॉइंट निकालने को कहेंगे जहाँ पे नेट इंटेंसिटी क्या हो, जीरो हो, है ना। तो याद रखो जो भी डिस्टेंस निकलेगा ना वो स्मॉलर चार्ज से निकलता है। डिस्टेंस फ्रॉम स्मॉलर चार्ज, ये फॉर्मूले जो शॉर्टकट है इसमें कहाँ से डिस्टेंस निकलेगा, स्मॉलर चार्ज से। Q1 को ही हमने स्मॉलर माना है और डिस्टेंस को x से लिखा है। तो x निकालने का formula total distance, total distance ले लो अपॉन रूट में बिगर चार्ज, जो बड़ा चार्ज है उसे ले लो, अपॉन स्मॉलर चार्ज, जो स्मॉलर चार्ज है उसे ले लो, और प्लस माइनस वन, ये प्लस माइनस भी बाहर है, वन भी बाहर है। रूट के अंदर क्या है, सिर्फ bigger charge upon smaller charge. ये फार्मूला आपको याद रखना है। ये फार्मूला में कहाँ से डिस्टेंस देगा है, distance from smaller charge. Distance from smaller charge is equal to क्या होता है, टोटल डिस्टेंस अपॉन रूट में bigger charge upon smaller charge plus minus one. Distance from smaller charge is equal to क्या होता है, टोटल डिस्टेंस अपॉन रूट के अंदर bigger charge upon smaller charge plus minus one. अब ये प्लस माइनस का मतलब समझ लो, प्लस साइन आपको तब लेना है जब नेचर ऑफ चार्ज सेम हो। प्लस साइन कब लेना है, जब नेचर ऑफ चार्ज सेम हो, मतलब दोनों पॉजिटिव हो या दोनों नेगेटिव हो। प्लस साइन कब लेना है, जब नेचर ऑफ चार्ज सेम हो। और माइनस साइन कब लेना है, जब नेचर ऑफ चार्ज अपोजिट हो, मतलब एक पॉजिटिव दिया हो, पहला पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव, या पहला नेगेटिव दूसरा पॉजिटिव, तो नेचर ऑफ चार्ज अपोजिट हो तो माइनस साइन लेना है। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, अगर आप इसे अप्लाई करना सीख लेंगे तो डायरेक्ट आंसर आता है। याद कीजिए फॉर्मूले को, distance from smaller charge is equal to total distance upon root में bigger charge upon smaller charge plus minus one, plus minus one root के बाहर है। प्लस साइन कब लेना है, जब नेचर ऑफ चार्ज सेम हो, और माइनस साइन कब लेना है, जब नेचर ऑफ चार्ज अपोजिट हो। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हेडिंग डालिए, at any point on the axis of a dipole, electric field intensity at any point on the axis of a dipole, electric field intensity at any point on the axis of a dipole. ये एक डायपोल है, ये प्लस चार्ज, ये माइनस चार्ज, अभी डायपोल पढ़ के आ रहे हैं, और ये टू ए का डिस्टेंस, ये डायपोल की एक्सिस है, एक्सिस पे कोई पॉइंट है पी, वो पी पॉइंट पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। डायपोल की एक्सिस पर कोई पॉइंट ले लिया है और उस पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। पॉइंट पी की पोजीशन क्या है? सेंटर से ये आर के डिस्टेंस पर है। पॉइंट पी की पोजीशन क्या है? सेंटर से ये आर के डिस्टेंस पर है। बहुत ध्यान से देखिए, मेरे पास दो चार्ज हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है? टू ए। तो दो चार्ज मिलके पॉजिटिव नेगेटिव इक्वल और अपोजिट चार्ज मिलके डायपोल बनाते हैं, तो ये एक तरह से डायपोल है। डायपोल की एक्सिस पे आर के डिस्टेंस पे एक पॉइंट है पी, वो क्या करना है मुझे? पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाती है, डायरेक्ट फार्मूला याद रखो, one by four pi epsilon naught two P R upon R square minus A square का होल स्क्वायर। ये एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला है। कितनी आती है डायपोल की एक्सिस पे इलेक्ट्रिक फील्ड, याद करो जल्दी से, one by four pi epsilon naught two P R upon R square minus A square का whole square. One by four pi epsilon naught two P R upon R square minus A square का होल स्क्वायर। अब जैसा कि दिख रहा होगा कि ये फार्मूला तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, तो हमने एक चीज़ पढ़ी है, डायपोल यानी छोटी लेंथ, यानी टू ए की वैल्यू क्या होती है? कम, तो आधी वैल्यू क्या हो जाएगी? ए, वो और कम, तो ए स्क्वायर क्या हो जाएगा? और भी कम। एक फार्मूला और आता है जिसमें हम ए स्क्वायर को नेग्लेक्ट कर देते हैं, तो नॉर्मली न्यूमेरिकल में इसे ही लगाते हैं। तो लिखो नेग्लेक्टिंग ए स्क्वायर, तो फार्मूला आ जाएगा one by four pi epsilon naught two P by R cube.
फॉर्मूला आ जाएगा one by four pi epsilon naught two P by R cube. A square को अगर मैं छोड़ दूं तो आ जाएगा one by four pi epsilon naught two P by R cube. तो न्यूमेरिकल में मेनली यही फॉर्मूला हम लगाएंगे। बड़ा फॉर्मूला क्या है? One by four pi epsilon naught two P R upon R square minus A square का होल स्क्वायर। और छोटा फॉर्मूला क्या है? One by four pi epsilon naught two P by R cube. ये किसके फॉर्मूले लिखे हैं? डायपोल की एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड। किसके फॉर्मूले हैं ये? डायपोल की एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड। अगली हेडिंग डालिए, अगली हेडिंग डालिए, electric field intensity at any point on the equatorial line of a dipole. Electric field intensity at any point on the equatorial line of a dipole. Positive है ये नेगेटिव है, इसे कहते हैं इक्वेटोरियल लाइन, जो सेंटर से जाए और एक्सिस के परपेंडिकुलर हो। इक्वेटर किसे कहते हैं? जो सेंटर से जाए और एक्सिस के परपेंडिकुलर हो। तो यहाँ पे कोई पॉइंट है P और वहाँ मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। डायपोल के इक्वेटर पे मैंने कोई पॉइंट ले लिया है P और वहाँ मुझे क्या निकालना है? Electric field. डायपोल के इक्वेटर पे मैंने क्या ले लिया है? पॉइंट P और वहाँ मुझे क्या निकालना है? Electric field. तो फॉर्मूला जो आपको याद रखना है one by four pi epsilon naught P upon R square plus A square की पावर थ्री बाय टू। ये फॉर्मूला और कॉम्प्लेक्स हो गया। इक्वेटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आती है? One by four pi epsilon naught P upon R square plus A square पूरे की power three by two. One by four pi epsilon naught P upon R square plus A square पूरे की power three by two. One by four pi epsilon naught P upon R square plus A square पूरे की पावर थ्री बाय टू। इसमें भी वही लिखी है, neglecting L square A square, A square लिखना भूल जाइए, नेग्लेक्टिंग ए स्क्वायर। तो फॉर्मूला आ जाएगा one by four pi epsilon naught P by R cube.
जब मैं ए स्क्वायर को लिखना भूल जाऊंगा तो फॉर्मूला आ जाएगा one by four pi epsilon naught P by R cube. उसमें आया था two P by R cube, इसमें आ रहा है पी बाय आर क्यूब। बड़ा फॉर्मूला क्या है? One by four pi epsilon naught P upon R square plus A square की पावर थ्री बाय टू। और छोटा फॉर्मूला क्या है? One by four pi epsilon naught P by R cube. Clear है? और आगे बढ़ते हैं। अगली हेडिंग डालिए, relation between E axis and E equator. E axis कितना आ रहा था याद करो, two P by R cube, और ई इक्वेटर कितना आ रहा था, सिर्फ पी बाय आर क्यूब। तो हम कह सकते हैं कि जो एक्सिस पे इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो इक्वेटर के रिस्पेक्ट में डबल होती है अगर डिस्टेंस सेम हो तो। सेम डिस्टेंस के लिए एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वेटर के रिस्पेक्ट में डबल होती है। E axis is equal to होता है two times of E equator. E axis is equal to होता है क्या बेटा? Two times of E equator. E axis is equal to क्या होता है बेटा? Two times of E equator. E axis is equal to क्या होता है बेटा? Two times of E equator. E axis is equal to क्या होता है बेटा बोलेंगे? Two times of E equator. याद रहेगा। आगे electric field at any general point. जरूरी थोड़ी है बेटा, ये 2020 में पूछा गया है ये जनरल पॉइंट का। जरूरी थोड़ी है कि जो पॉइंट हो वो डायपोल की एक्सिस या इक्वेटर पर ही हो, पॉइंट तो कहीं भी हो सकता है। मान लो यहाँ है पॉइंट, are के डिस्टेंस पे है कोई पॉइंट पी, ये पी पॉइंट है जो एक्सिस से थीटा का एंगल बना रहा है, तो पी पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। जरूरी नहीं है कि पॉइंट एक्सिस या इक्वेटर पर ही हो, पॉइंट तो कहीं भी हो सकता है। तो ये हमने जनरल पॉइंट ले लिया। ये कितने डिस्टेंस पे बेटा बोलेंगे? आर के डिस्टेंस पे। और कितने एंगल पर है बेटा बोलेंगे? थीटा के एंगल पर है। तो थीटा के एंगल पर इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला है one by four pi epsilon naught P by R cube root के अंदर one plus three cos square theta. क्या फॉर्मूला है बेटा बोलेंगे? One by four pi epsilon naught P by R cube root के अंदर one plus three cos square theta. अब ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं थीटा की जगह जीरो लिख दूं तो पॉइंट एक्सिस पर आ जाएगा, तो एक्सिस का फॉर्मूला आ जाएगा। कैसे? कॉस जीरो वन हो गया, वन प्लस थ्री फोर हो गया, फोर का रूट टू हो गया, तो two P by R cube. अगर मैं थीटा की जगह नाइन्टी लिख दूं तो इक्वेटर का फॉर्मूला आ जाएगा, कॉस नाइन्टी जीरो हो जाएगा, वन का रूट वन ही रहेगा, तो ई इक्वेटर आ जाएगा one by four pi epsilon naught P by R cube. तो इस फॉर्मूले से पुराने दोनों फॉर्मूले निकाले जा सकते हैं। इस फॉर्मूले से पुराने दोनों फॉर्मूले निकाले जा सकते हैं। क्लियर है?
ई थीटा का जल्दी से फॉर्मूला याद करो, one by four pi epsilon naught P by R cube root के अंदर one plus three cos square theta. Clear है? थीटा के एंगल पर अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो, थीटा का एंगल मेजर किससे करना है? एक्सिस से। थीटा का एंगल मेजर किससे करना है बेटा? बोलेंगे एक्सिस से। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्स आर्टिकल बदल गया, electrostatic force and field complete हो गया। अब हम डायपोल पर लगने वाले फोर्स की बात कर रहे हैं। Force torque acting on a dipole when it is placed in a uniform electric field. Heading डालो, torque acting on a dipole when it is placed in a uniform electric field. Torque acting on a dipole when it is placed in a uniform electric field. ये कोई यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, कितनी इंटेंसिटी है इसकी? ई। इसमें हमने कोई डायपोल लटका दिया, ये डायपोल लटका है। डायपोल यानी क्या? प्लस क्यू चार्ज और माइनस क्यू चार्ज और टू ए का distance, plus Q charge minus Q charge और टू ए का डिस्टेंस। और कितने एंगल पर डायपोल लटका है? थीटा के एंगल पर डायपोल लटका है। कितने एंगल पर डायपोल लटका है? थीटा के एंगल पर डायपोल लटका है। तो जब डायपोल इस पोजीशन पे रहेगा तो डायपोल पर दो इक्वल और अपोजिट फोर्स काम करेंगे, एक यहाँ और एक यहाँ। और क्या चाहेंगे ये दोनों फोर्स? डायपोल जो है फील्ड के पैरेलल हो जाए। क्या चाहेंगे तो ये दोनों फोर्स कि डायपोल फील्ड के पैरेलल हो जाए। कितना फोर्स लगेगा? Q E. Q E force यहाँ, क्यू ई फोर्स यहाँ। इलेक्ट्रिकल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? Q E. Q E force यहाँ लगेगा, क्यू ई फोर्स यहाँ लगेगा। वो क्या चाहेंगे ये दोनों फोर्स मिलके? कि डायपोल फील्ड के पैरेलल हो जाए। तो जब एक ही बॉडी पर दो इक्वल और अपोजिट फोर्स काम करते हैं तो बात करना पड़ती है, ये कहा जाता है कि बॉडी पे एक कपल काम कर रहा है। जब एक ही बॉडी पे दो इक्वल और अपोजिट फोर्स काम करते हैं, क्या कहा जाता है कि बॉडी पे एक कपल काम कर रहा है। वो क्या निकाला जाता है? Moment of couple. इसे ही शॉर्ट में कह रहे हैं टॉर्क। इसे ही शॉर्ट में कह रहे हैं टॉर्क। क्या निकाल रहा हूं मैं? मोमेंट ऑफ कपल और टॉर्क।
इसका फॉर्मूला होता है बेटा P cross E. P cross E को एक्सटेंड करके क्या लिखा जा सकता है? P E sine theta. Torque का फॉर्मूला क्या होता है? पी क्रॉस ई। इसको क्या लिखा जा सकता है? P E sine theta. इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है टॉर्क की? पी ई। कब? जबकि थीटा 90 डिग्री हो। इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होती है टॉर्क की? जीरो। वो कब? जबकि थीटा जीरो डिग्री हो। जब भी किसी डायपोल को मैंने क्या बोला, किसी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो डायपोल पर दो इक्वल और अपोजिट फोर्स काम करते हैं। क्या चाहते हैं वो दो फोर्स? कि डायपोल फील्ड के पैरेलल हो जाए। क्या चाहते हैं वो दो फोर्स? ये थर्ड ये फोर्थ, कि डायपोल फील्ड के पैरेलल हो जाए। तो जब भी किसी बॉडी पे क्या काम करते हैं, दो इक्वल और अपोजिट फोर्स, तो कहा जाता है बॉडी पर एक कपल काम कर रहा है। क्या निकाला जाता है? मोमेंट ऑफ कपल। क्या इसी को कह रहे हैं टॉर्क। तो कितना आ गया टॉर्क का फॉर्मूला? पी क्रॉस ई, या इसे लिख सकते हैं पी ई साइन थीटा, या टॉर्क मैक्सिमम होता है पी ई 90 के एंगल पे और टाउ मिनिमम होता है जीरो जीरो के एंगल पे। तो टॉर्क के बारे में आपको इतना आना चाहिए। Main formula P cross E. अगला इजी हो चुका है लेसन, स्ट्रेट बस फॉर्मूले हैं, याद करते जाओ। अगली हेडिंग डालो, work done in rotating a dipole in an electric field. Work done in rotating the dipole in an electric field. कोई डायपोल फील्ड में रखा है, इसे हमें घुमाना है, तो घुमाना है तो हमें काम करना पड़ेगा। कितना? दो फॉर्मूले याद रखो। एक बार मानो कि जीरो से थीटा घुमा रहे हैं, पहले जीरो का एंगल है फिर थीटा घुमा रहे हैं तो काम, और एक बार थीटा वन से थीटा टू घुमाएंगे। पहला क्या है? Work done in rotating the dipole, in rotating the dipole. पहली बार कहां से कहां घुमा दो? From zero to theta, from zero to theta. पहली बार डायपोल को कहां से कहां तक घुमा दिया? जीरो से थीटा। तो फार्मूला आता है P E one minus cos theta, जो आपको याद रखना है। किसी भी डायपोल को अगर मैं जीरो से थीटा घुमाऊंगा कितना फार्मूला आएगा? P E one minus cos theta. किसी भी डायपोल को जब मैं जीरो से थीटा घुमाऊंगा तो फार्मूला क्या आएगा? P E one minus cos theta. एक फार्मूला और याद रख लो, work done in rotating the dipole from theta one to theta two. दूसरी बार मैं डायपोल को कहाँ से कहाँ घुमाऊंगा? थीटा वन से थीटा टू तक। दूसरी बार मैं डायपोल को कहाँ से कहाँ तक घुमाऊंगा, है ना? अगर एंगल जीरो से थीटा दिया हो तो डायरेक्ट फॉर्मूला लग जाएगा P E one minus cos theta, और अगर थीटा वन से थीटा टू दिया है तो वर्क का फॉर्मूला होता है P E cos theta one minus cos theta two. जब दो एंगल्स दिए हो कि थर्टी से सिक्सटी घुमाना है तो फिर ये फॉर्मूला लगेगा। एक ही एंगल दिया हो कि पैरेलल है और थर्टी तक ले जाना है तो ऊपर वाला लगेगा। मैंने विद हेडिंग लिखवा दी है। जीरो से थीटा घुमाने में कितना काम होगा? P E one minus cos theta. और थीटा वन से थीटा टू घुमाने में कितना काम होगा? P E cos theta one minus cos theta two. Zero से थीटा घुमाएंगे तो P E one minus cos theta, और थीटा वन से थीटा टू घुमाएंगे तो P E cos theta one minus cos theta two. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं। Potential energy of a dipole in a uniform electric field, इसकी डेफिनेशन भी थोड़ी सी याद रखो। Potential energy of a dipole, heading डाल लो, potential energy of a dipole in an electric field. अब मैं डायपोल को फिर से घुमाऊंगा, लेकिन अब घुमाऊंगा 90 से थीटा। एक बार कहाँ से कहाँ घुमाया? जीरो से थीटा, तो वर्क आया P E one minus cos theta. एक बार घुमाया थीटा वन से थीटा टू, तो वर्क आया P E cos theta one minus cos theta two. अब तीसरी बार मैं डायपोल को घुमाने के लिए तैयार हूँ। अब मुझे 90 से थीटा घुमाना है, तो 90 से थीटा घुमाने में जितना काम करना पड़ता है वो कहलाता है डायपोल की पोटेंशियल एनर्जी। डेफिनेशन ही है, ध्यान रखना है। पोटेंशियल एनर्जी किसके इक्वल होती है? Work done in rotating the dipole from its zero energy position, zero energy position, bracket में लिखो theta equal to pi by two. हाँ बेटा, 90 की पोजीशन को कहा जाता है जीरो एनर्जी पोजीशन। क्यों? अभी एक मिनट बाद समझ में आएगा। टू that orientation, ये डेफिनेशन होती है पोटेंशियल एनर्जी की।
क्या है बेटा? Work done in rotating the dipole from its zero energy position. Zero energy position कैसे कहते हैं? Theta equal to pi by two to that orientation. याद करो, work done in rotating the dipole from its zero energy position. Zero energy position कैसे कहते हैं? पाई बाय टू की पोजीशन को, to that orientation. Potential energy को अगर मैं यू से लिखूं तो फार्मूला होता है minus P E cos theta. अब मुझे बताओ अगर इस फार्मूले में मैं थीटा की जगह पाई बाय टू लिख दूं तो एनर्जी कितनी आएगी? जीरो। तो पाई बाय टू की पोजीशन को कहते हैं जीरो एनर्जी पोजीशन। और ये होता है पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला, माइनस में P E cos theta. Potential energy का फॉर्मूला माइनस में पी ई कॉस थीटा। और definition, work done in rotating the dipole from its zero energy position. Zero energy position किसे कहते हैं? याद रखना, पाई बाय टू को, टू दैट ओरिएंटेशन। फॉर्मूला बोलेंगे पोटेंशियल एनर्जी का minus P E cos theta. Clear है? नेक्स्ट हेडिंग डालिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स। हेडिंग डालिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स। इलेक्ट्रिक फ्लक्स को कैसे लिखते हैं? फाई से। इलेक्ट्रिक फ्लक्स को कैसे लिखते हैं बेटा? बोलेंगे फाई से। सिंपल भाषा में हम कहें अगर डेफिनेशन तो लिख लेंगे। इलेक्ट्रिक फ्लक्स यानी क्या होता है? इलेक्ट्रिकल फील्ड लाइंस को कहते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स, जो यूनिट एरिया से क्रॉस कर रही हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, जैसे ज़्यादा लाइंस जा रही हैं तो हम कह सकते हैं कि वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा है, और यूनिट कम लाइंस आ रही हैं यूनिट एरिया से तो हम कह सकते हैं कि वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है? कम है। कम इलेक्ट्रिकल लाइंस जा रही हैं तो हम वहाँ कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड कम है। तो अभी तक हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को कैसे डिफाइन करते थे? फोर्स निकालते थे, यूनिट चार्ज पे कितना फोर्स लग रहा है। एक और तरीका है, फील्ड लाइंस की मदद से भी हम इलेक्ट्रिक फील्ड जज कर सकते हैं। अगर फील्ड लाइंस ज़्यादा हैं तो हम कहेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा है उस रीजन में। अगर फील्ड लाइंस कम है यूनिट एरिया से जाने वाली तो हम कहेंगे उस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड कम है। क्लियर है? तो हेडिंग डालिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो लिखिए measure of count of number of electric field lines crossing an area. Electric flux कैसे कहते हैं? Measure of count of electric field lines passing through a given area.
फ्लक्स के बारे में लिखो पहले पूरा, अभी सब समझ में आएगा आपको। Measure of count of electric field lines passing passing through a given area. अभी मैंने समझाया इसकी क्या यूटिलिटी है, इसकी मदद से हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकाल सकते हैं। फ्लक्स पर यूनिट एरिया को कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। अगर यूनिट एरिया से ज़्यादा फ्लक्स जा रहा है तो हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा है, और यूनिट एरिया से कम फ्लक्स जा रहा है तो हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कम है। क्लियर है? आगे लिखेंगे अगला point, flux per unit area is called electric field intensity. Flux per unit area is called electric field, E F से लिख दे रहा हूं, intensity. Flux per unit area क्या कहलाती है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। फ्लक्स यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रिकल लाइंस, इसको अगर एरिया से डिवाइड कर दो तो हमें क्या पता चल जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। ई बराबर होता है D phi by D S. E बराबर क्या होता है, D phi by D X, flux upon area. अब फ्लक्स और एरिया में एंगल क्या होना चाहिए, यह लिख देता हूं अभी। तो डी फाई इक्वल टू क्या हो गया, E D S. D phi equal to क्या हो गया, ई डी एस। ये एरिया पे भी वेक्टर साइन बना लो, क्योंकि एरिया भी हमें कौन सा लेना है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। तो ये फॉर्मूला याद रखना, डी फाई इक्वल टू क्या हो गया, ई डी एस। ऐसे ही लिख लो चाहो तो, ये चलो ऐसा, D phi equal to E D S. E D S का स्केलर फॉर्म क्या हो जाएगा, ए डॉट बी का फॉर्मूला क्या होता है, mod A mod B cos theta. तो ई डी एस का क्या हो जाएगा, E into D S into cos theta. Vector form में ई डॉट डी एस और E D S cos theta. बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, फ्लक्स यानी क्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रिकल लाइंस, इसे एरिया से डिवाइड कर दिया तो क्या निकल आया, इलेक्ट्रिक फील्ड। फॉर्मूला आ गया, ई इक्वल टू क्या होता है, D phi by D S. तो डी फाई इक्वल टू क्या हो गया, ई डी एस, या फिर क्या हो गया, E D S cos phi, है ना। ए डॉट बी का फॉर्मूला क्या होता है, mod A mod B cos theta. अब यूनिट लिख लो फ्लक्स की, unit of electric flux, magnetic flux की होती है वेबर, इलेक्ट्रिक फ्लक्स की होती है newton metre square per coulomb, newton metre square per coulomb या volt metre, newton metre square per coulomb या वोल्ट मीटर, दोनों यूनिट याद रखना, newton metre square per coulomb या वोल्ट मीटर। डायमेंशंस निकाल लो newton metre square per coulomb से। Dimensions of electric flux, न्यूटन यानी force M L T minus two, metre square यानी लेंथ स्क्वायर, और कूलम यानी आपको बताया एटी। न्यूटन यानी M L T minus two, metre square यानी क्या लेंथ स्क्वायर, कूलम यानी एटी। तो ये क्या आ गया M L cube T minus three A minus one. कितना आ गया M L cube T minus three A minus one. और लिख लो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है डॉट प्रोडक्ट है यानी स्केलर है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स, हर चीज बता रहा हूँ इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में, is a scalar quantity. Electric flux कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है। क्लियर है? अब होता क्या है, ध्यान से सुनना, बाहर जाने वाले फ्लक्स को पॉजिटिव फ्लक्स कहा जाता है कन्वेंशनली, और अंदर आने वाले फ्लक्स को नेगेटिव फ्लक्स कहा जाता है। कोई बॉडी से फ्लक्स निकल रहा है तो वो पॉजिटिव फ्लक्स, किसी बॉडी में फ्लक्स घुस रहा है तो उसे नेगेटिव फ्लक्स कन्वेंशनली। तो लिख लीजिए इनकमिंग फ्लक्स जो होता है नेगेटिव, आउटगोइंग फ्लक्स पॉजिटिव। पहले आउटगोइंग लिख लीजिए, आउटगोइंग फ्लक्स इसे हम लेते हैं पॉजिटिव, और इनकमिंग फ्लक्स इसे हम लेते हैं नेगेटिव। इनकमिंग फ्लक्स इसे हम लेते हैं नेगेटिव। ठीक है बेटा, इनकमिंग फ्लक्स को हम लेते हैं नेगेटिव। इतना हमें पता होना चाहिए, इतना हमें पता होना चाहिए फ्लक्स के बारे में। फ्लक्स को कैसे डिफाइन किया? Measure of count of electric field lines passing through a given area. अब फ्लक्स को अगर एरिया से डिवाइड कर दें हम तो क्या निकलेगा? इलेक्ट्रिक फील्ड। ई बराबर होता है d phi by d S, तो डी फाई बराबर हो गया ई डॉट डी एस। इसको क्या लिख सकते हैं? E D S cos theta. Unit of electric flux याद रखो newton metre square per coulomb या वोल्ट मीटर। डायमेंशन याद रखो M L cube T minus three A minus one. Electric flux क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। आउटगोइंग फ्लक्स क्या होगा? पॉजिटिव। इनकमिंग फ्लक्स क्या होगा? नेगेटिव। क्लियर है? अब सवाल उठता है कोई चार्ज अगर है तो वो कितना फ्लक्स रिलीज करता है, तो ये समझाया गॉस ने। गॉस ने क्या कहा, सपोज करो ये चार्ज है तो इससे कितना फ्लक्स निकलेगा। तो गॉस ने कहा जैसे चार्ज है क्यू तो फ्लक्स कितना निकलेगा, one by epsilon naught times of charge. बड़ा छोटा सा फॉर्मूला दिया। फ्लक्स को फाई से लिखते हैं तो किसी चार्ज क्यू से कितना फ्लक्स निकलेगा, जो भी चार्ज है उसका one by epsilon naught times.
जो भी चार्ज है उसका कितना बेटा बोलेंगे? One by epsilon naught times. किसी भी चार्ज से फ्लक्स कितना निकलता है? One by epsilon naught times of charge. किसी भी चार्ज से फ्लक्स कितना रिलीज होता है? One by epsilon naught times of charge. Clear है? एक लाइन में इसका स्टेटमेंट लिख लीजिए। The total flux, the total flux linked with any closed surface, linked with any closed surface is 1 by epsilon naught times the total charge enclosed by the surface. पढ़िए, the total flux linked with any closed surface is 1 by epsilon naught times the total charge enclosed by the surface. The total flux linked with any closed surface is 1 by epsilon naught times the total charge enclosed by the surface. तो फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होता है? 1 by epsilon naught times of charge, है ना। तो फाई इक्वल टू क्या हो जाएगा? 1 by epsilon naught times of Q. ये छोटा सा है गॉस थ्योरम। फ्लक्स को फाई से लिखते हैं। फ्लक्स किसके इक्वल होता है? चार्ज का 1 by epsilon naught times. Flux को फाई से लिखते हैं और फ्लक्स कितना होता है? 1 by epsilon naught times of charge. Flux को फाई से लिखते हैं और फ्लक्स कितना होता है बेटा बोलेंगे? 1 by epsilon naught times of charge. Flux को फाई से लिखते हैं और फ्लक्स कितना होता है? 1 by epsilon naught times of charge. Flux को फाई से लिखते हैं और फ्लक्स कितना होता है याद रहेगा? 1 by epsilon naught times of charge. किसी भी बॉडी से फ्लक्स कितना रिलीज होगा? उसने जो चार्ज इनक्लोज किया हुआ है उसका 1 by epsilon naught times. Epsilon naught की वैल्यू याद ही है। एप्सिलॉन नॉट क्या लाता है? एब्सोल्यूट परमिटिविटी, सब लिखवाई है। वैल्यू बोलिए 8.86 इंटू टेन के power minus twelve coulomb square by newton metre square, या फिर 8.86 इंटू टेन की power minus twelve farad per metre. Epsilon naught की वैल्यू 8.86 इंटू टेन की power minus twelve coulomb square by newton metre square, या फिर 8.86 इंटू टेन की power minus twelve farad per metre. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो गॉस थ्योरम कुल मिला के आपको आनी चाहिए। अब ये चालू हो गए applications of Gauss theorem. Gauss theorem की मदद से हम क्या कर सकते हैं, कई बॉडीज की इलेक्ट्रिक फील्ड आसपास कितना प्रोड्यूस कर सकते हैं वो निकाल सकते हैं। सबसे पहले बात कर रहे हैं स्फेरिकल शेल की। तो आप गॉस थ्योरम के आप तो ऐसे ही निकालो, स्फेरिकल शेल है, उसको हम जो भी चार्ज देंगे वो चार्ज कहाँ फैल जाएगा, उसकी सरफेस पे, और हम एज्यूम करेंगे कि चार्ज कहाँ रखा हुआ है, उसके सेंटर पे। ये है शेल की रेडियस are. तो ये कहानी आपको पता होना चाहिए। हॉलो शेल पे चार्ज कहाँ रहता है, सरफेस पे, और एज्यूम क्या किया जाता है, कहाँ रखा है, सेंटर पे रखा है। Whenever a metallic shell is charged, क्या होगा बोलो, whenever a metallic shell is charged, किसी खोखले गोले को चार्ज करोगे तो क्या होगा, इसी में पूरी कहानी छुपी है। The total charge spreads uniformly over its surface. कहाँ चार्ज चला जाएगा, किसी भी खोखली चीज को चार्ज करो, पूरा चार्ज कहाँ फैल जाता है, उसकी सरफेस पे फैल जाता है। फिर क्या लिखेंगे, it can be assume to be concentrated. अब हमें तो कहीं मानना है तो क्या मान लेंगे कि सेंटर पर रखा है। It can assume to be concentrated at the centre of the shell. It can be assumed to be concentrated at the center of the shell. हम मान लेंगे कि चार्ज कहाँ रखा हुआ है, शेल के सेंटर पे रखा हुआ है। एक खोखले गोले को चार्ज करो तो चार्ज कहाँ जाता है, एक खोखले गोले को चार्ज करो तो चार्ज कहाँ जाता है बेटा बोलेंगे, उसकी पूरी सरफेस पे फैल जाता है। और हम क्या एज्यूम करते हैं कि पूरा चार्ज कहाँ रखा हुआ है, उसके सेंटर पर रखा हुआ है। हम क्या एज्यूम करते हैं कि चार्ज कहाँ रखा हुआ है, उसके सेंटर पर रखा हुआ है। क्लियर है? चलिए अब तीन जगह ही निकालेंगे हम, फिगर बना के समझाता हूँ। ये शेल है, पूरा चार्ज कहाँ रखा हुआ है, सेंटर पे, एज्यूम कर रहे हैं ऐसा, बाकी है कहाँ, सरफेस पे। ये है आर। अब हम क्या करेंगे, ध्यान से सुनो, तीन जगह इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे। एक बार आर डिस्टेंस पे बाहर, ये पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालूंगा, एक बार सरफेस पर, एक बार यहाँ निकालूंगा इलेक्ट्रिक फील्ड, और एक बार अंदर, अंदर यानी स्मॉल are का डिस्टेंस ले लूंगा, लेकिन शेल के अंदर रहेगा, यहाँ निकालूंगा इलेक्ट्रिक फील्ड। तो तीन जगह इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है मुझे, और फिर एक ग्राफ बनाऊंगा मैं, ग्राफ का नेचर याद रखूंगा। आप जानते हो कुछ नया काम है ही नहीं, गॉस थ्योरम छोड़िए, ऐसे ही बताइए, आउटसाइड द शेल कितना होगा ई, आउटसाइड द शेल ई कितना होगा? One by four pi epsilon naught Q by छोटा आर स्क्वायर, है ना। डिस्टेंस अगर स्मॉल are से लिख रहे हैं तो outside the shell electric field कितनी आ जाएगी? One by four pi epsilon naught Q by small r square. On the surface of the shell कितनी आ जाएगी? On the surface of shell, surface पे कितनी आ जाएगी? सरफेस की जब हम बात करेंगे तो स्मॉल आर स्क्वायर को रिप्लेस कर देंगे कैपिटल आर स्क्वायर से, है ना। जब यहाँ की बात करेंगे तो डिस्टेंस की जगह रेडियस लेंगे, तो बाहर में कितनी आई? क्यू बाय छोटा आर स्क्वायर, और सरफेस पे कितनी आई? क्यू बाय बड़ा आर स्क्वायर। अब लिखो इनसाइड the shell, shell के अंदर कितनी आएगी? तो शेल के अंदर तो ध्यान से देखो कोई चार्ज है ही नहीं, चार्ज हम एज्यूम कर रहे हैं सेंटर पे, बाकी चार्ज कहाँ रखा हुआ है? सरफेस पे फैला हुआ है, अंदर तो कोई चार्ज है ही नहीं। अंदर कोई चार्ज नहीं है तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी जीरो, अंदर कोई चार्ज नहीं है तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी जीरो। तो शेल के कारण ये तीन रिजल्ट आपको याद रखना है। शेल के बाहर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है? One by four pi epsilon naught Q by small r square. Shell के सरफेस पे कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है? One by four pi epsilon naught Q by capital R square. और शेल के अंदर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है? जीरो। शेल के बाहर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है? One by four pi epsilon naught Q by छोटा आर स्क्वायर। शेल के सरफेस पे कितनी होती है? One by four pi epsilon naught Q by बड़ा आर स्क्वायर. और शेल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है बेटा? बोलेंगे जीरो। इन तीनों रिजल्ट की हेल्प से हम एक ग्राफ ड्रॉ करेंगे। इस एक्सिस पे मैंने लिया है डिस्टेंस और इस एक्सिस पे मैंने लिया है इलेक्ट्रिक फील्ड, है ना। दोनों के बीच में ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं, अलग पेन से कर रहा हूँ। तो सेंटर टू सरफेस तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, तो ग्राफ बिल्कुल बॉटम लाइन पे आएगा। Centre to surface electric field zero है। फिर सरफेस पर आकर जब हम बात कर रहे हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड में सडन राइज होगा और बाहर निकलने पे फिर इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन यूनिफॉर्मली कम होगी। तो ऐसा ग्राफ आएगा, डिसकंटिन्यूअस ग्राफ, है ना। ये हम किसकी बात कर रहे हैं? रेडियस की, बल्कि लिखो नहीं कुछ भी, रिजल्ट तो पहले ही याद है हमें। सेंटर टू सरफेस क्या होगा? इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो और सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम, और बाहर निकलने पे इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन यूनिफॉर्मली कम होगी। बाहर निकलने पे इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन यूनिफॉर्मली कम होगी। 2021 में ग्राफ आया है, लेकिन शेल की बजाय सॉलिड स्फीयर का आया है, केबल के नाम से। केबल यानी solid sphere, solid cylinder, sorry, cable यानी सॉलिड सिलेंडर। तो सॉलिड बॉडी का ग्राफ आया है बेटा। तो ये हो गया शेल का ग्राफ।
ये हो गया शेल का ग्राफ। क्लियर है? बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी? One by four pi epsilon naught Q by small r square. Surface पे कितनी होगी? One by four pi epsilon naught Q by capital R square. और अंदर कितनी होगी? जीरो। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, अगली हेडिंग डालिए, electric field due to charge non conducting solid sphere. Electric field due to charge non conducting solid sphere. देखो, किसी हॉलो शेल को चार्ज दे रहे थे, पूरा चार्ज कहाँ फैल रहा था? उसकी सरफेस पे। और सॉलिड स्फीयर को चार्ज देंगे नॉन कंडक्टिंग, तो चार्ज कहाँ फैलेगा? उसके पूरी वॉल्यूम में, क्योंकि अंदर भी मटेरियल है तो चार्ज कहाँ जाएगा? उसके पूरी वॉल्यूम पर। नॉन कंडक्टिंग सॉलिड स्फीयर को चार्ज करेंगे तो चार्ज कहाँ फैलेगा? उसके पूरी वॉल्यूम पर, क्योंकि अंदर भी मटेरियल है तो चार्ज कहाँ फैलेगा? उसकी पूरी वॉल्यूम पर। तो लिखना है whenever, whenever a non-conducting solid sphere is charged, a non-conducting solid sphere is charged, the total charge कहाँ फैलेगा? Spreads uniformly. इससे पहले शेल था तो शेल में कहाँ फैला था? सिर्फ सरफेस पे। और सॉलिड स्फीयर में कहाँ फैलेगा? तो total charge spreads uniformly over its volume. कहाँ फैलेगा? उसके पूरी वॉल्यूम में। सॉलिड स्फीयर नॉन कंडक्टिंग को चार्ज करेंगे तो कहाँ फैलेगा चार्ज? उसके पूरी वॉल्यूम में। एजम्पशन वही रहेगा, पहला पूरी वॉल्यूम में है, लेकिन हम क्या मानेंगे कि कहाँ रखा हुआ है चार्ज? सेंटर पर रखा हुआ है। The total charge can be assumed to be concentrated. The total charge can be assumed to be concentrated at the center of the sphere. Concentrated at the center of the sphere. किसी सॉलिड स्फीयर को चार्ज करेंगे तो पूरा चार्ज कहाँ फैलेगा? उसके पूरी वॉल्यूम पर। पूरा चार्ज कहाँ फैलेगा? शेल को चार्ज किया था तो सरफेस पे फैला था, और नॉन कंडक्टिंग सॉलिड स्फीयर को चार्ज करेंगे तो चार्ज कहाँ फैलेगा? उसकी पूरी वॉल्यूम पर। और क्या एजम्पशन करेंगे हम कि पूरा चार्ज कहाँ रखा हुआ है? उसके सेंटर पर रखा हुआ है। क्या एज्यूम करेंगे कि पूरा चार्ज कहाँ रखा हुआ है? उसके सेंटर पर रखा हुआ है। चार्ज पूरे वॉल्यूम पर फैला है।
चार्ज पूरे वॉल्यूम पर फैला है और हम एज्यूम करेंगे कि पूरा चार्ज कहाँ रखा हुआ है, सेंटर पर रखा हुआ है। हम एज्यूम करेंगे कि पूरा चार्ज कहाँ रखा हुआ है, सेंटर पर रखा हुआ है। चलिए फिगर बनाते हैं। अब ये सॉलिड स्फीयर है तो अंदर कुछ डॉट्स बना दे रहा हूं मैं, मतलब चार्ज अंदर भी है, सब पूरे वॉल्यूम पे फैला है, है ना। काम वही है कि एज्यूम किया है कि चार्ज सेंटर पे है, ये रेडियस है और ये स्मॉल रेडियस है। तीन जगह में इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, कहाँ कहाँ, बाहर, सरफेस पर और आर डिस्टेंस पे अंदर। कहाँ कहाँ में इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, क्लियर है? बाहर निकालना है, सरफेस पे निकालना है और अंदर निकालना है। तो पहले दो रिजल्ट सेम आएंगे, जो हॉलो शेल के आए थे वही रिजल्ट आएंगे। तीसरा रिजल्ट चेंज होगा। तीसरा रिजल्ट क्यों चेंज होगा? क्योंकि अभी अंदर भी चार्ज है। क्लियर है? ए नंबर डाल के लिखो, E at a point, black pen use करता हूं मैं, E at a point outside the sphere, ये हो जाएगा one by four pi epsilon naught, same result, Q by small r square. ये क्या हो गया? E at a point outside the sphere. ये क्या है बेटा? E at a point outside the sphere. B number, E at a point on the surface of the sphere, surface पे क्या होगा? One by four pi epsilon naught Q by capital R square. ये दोनों रिजल्ट तो नहीं बदले बेटा, पहले भी चाहे शेल हो चाहे स्फीयर हो दोनों रिजल्ट सेम रहते हैं, चाहे शेल हो चाहे स्फीयर हो दोनों रिजल्ट सेम रहते हैं, चाहे शेल हो चाहे स्फीयर हो दोनों रिजल्ट सेम रहते हैं। रिजल्ट कौन सा बदलेगा? तीसरा। शेल में क्या था? अंदर कोई चार्ज नहीं था तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो आ गई थी, और सॉलिड स्फीयर में क्या है? अंदर भी चार्ज है, अंदर भी चार्ज है मतलब अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं आएगी। डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूं, E at a point inside the sphere, अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आएगी? शेल में तो जीरो थी, तो ये होती है one by four pi epsilon naught Q R, Q into small r by r cube.
अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आती है? One by four pi epsilon naught Q R by R cube. ये स्मॉल are क्या है बेटा? वो डिस्टेंस जहां पर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। वो कैपिटल आर क्या है? जो स्फीयर लिया है उसका रेडियस। स्मॉल are क्या है? वो डिस्टेंस जहां इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। वो कैपिटल आर क्या है? स्फीयर का रेडियस। स्मॉल are क्या है? वो डिस्टेंस जहां आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। वो कैपिटल आर क्या है? स्फीयर का रेडियस। तो आउटसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आ गई जितनी शेल में आई थी? One by four pi epsilon naught Q by छोटा आर स्क्वायर। सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आ गई जितनी शेल में आई थी? One by four pi epsilon naught Q by capital R square. और अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आ गई? One by four pi epsilon naught Q R by R cube. अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आ गई? One by four pi epsilon naught Q R by R cube. Clear है? अब इसका ग्राफ बना लीजिए। इस एक्सिस पे लो डिस्टेंस, इस एक्सिस पे लो इलेक्ट्रिक फील्ड। तो क्या होगा? सरफेस सेंटर से सरफेस तक इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्मली बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि दिख रहा होगा अंदर जो है, और करके लिख देता हूं, ई प्रोपोर्शनल होती है आर के, दिख ही रहा होगा ई प्रोपोर्शनल है छोटे आर के। तो अंदर क्या होता है, ध्यान से देखो, इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्मली बढ़ती है। जब हम सरफेस पर आ जाते हैं, यह है कैपिटल आर, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू मैक्सिमम होती है। जब इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू मैक्सिमम होती है और जब हम बाहर निकलते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन यूनिफॉर्मली कम होती है। ये यूनिफॉर्म ग्राफ है स्ट्रेट, और ये कर्व। थोड़ा सा कर्व और बनाओ, ये भी नहीं तो आपको स्ट्रेट दिखे। बोलो कैसे कैसे चेंज हुई? अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्मली बढ़ेगी, क्यों? क्योंकि ई प्रोपोर्शनल है आर के, और बाहर नॉन यूनिफॉर्मली कम होगी क्योंकि ई उल्टा चलेगा आर स्क्वायर के। जैसे ही हम बाहर निकलेंगे ये रूल फॉलो होने लगेगा। इस तरह का ग्राफ आता है सॉलिड स्फीयर की इलेक्ट्रिक फील्ड का। इस तरह का ग्राफ आता है सॉलिड स्फीयर की इलेक्ट्रिक फील्ड का। इस तरह का ग्राफ आता है सॉलिड स्फीयर की इलेक्ट्रिक फील्ड का। अंदर यूनिफॉर्मली बढ़ती है, बाहर नॉन यूनिफॉर्मली कम होती है। अंदर यूनिफॉर्मली बढ़ती है, बाहर नॉन यूनिफॉर्मली कम होती है। अंदर यूनिफॉर्मली बढ़ती है, बाहर नॉन यूनिफॉर्मली कम होती है और सरफेस पे मैक्सिमम होती है। बहुत ध्यान से कीजिएगा, सरफेस पे क्या होती है? मैक्सिमम होती है। क्लियर है? अगली हेडिंग डालो, electric field due to line charge. ये कोई लाइन चार्ज है, ये कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा और कैसी प्रोड्यूस करेगा सोचो। जैसे ये तार है बेटा, तो तार अपने क्या करेगा, आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, यानी सिलेंडर के फॉर्म में करेगा।
लाइन चार्ज अपने आसपास कैसी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है? सिलेंडर के फॉर्म में करता है। लाइन चार्ज अपने आसपास कैसी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है? सिलेंडर के फॉर्म में करता है। मान लो आर के डिस्टेंस पे हमें पी पॉइंट है और यहाँ पर मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। पहले चलो लाइन चार्ज की बात करें। ये चार्ज है, ये कहाँ फैला हुआ है बेटा? पूरी लेंथ में। किसी भी पतली सी चीज को चार्ज करोगे तो क्या होगा? पूरी लेंथ में चार्ज फैल जाएगा। तो जब भी लाइन चार्ज की बात हो, बात होती है चार्ज पर यूनिट लेंथ की। लाइन चार्ज यानी किसकी बात होगी? लेंथ की बात होगी। और पूरा चार्ज कहाँ फैलेगा? लेंथ के अलोंग फैलेगा। तो लाइन चार्ज की बातें जब भी होती हैं तो किसकी बात होती है? चार्ज पर यूनिट लेंथ की। तो लिखो let the charge per unit length, किसकी बात होगी? Charge per unit length, that is linear charge density, linear charge density is lambda. Linear charge density को किससे लिखते हैं? लैम्डा से लिखते हैं। Let the charge per unit length that is linear charge density is lambda. Charge per unit length, charge per unit length क्या कहलाता है? Linear charge density. Linear charge density को किससे लिखते हैं? लैम्डा से। तो लैम्डा बराबर होता है चार्ज अपॉन लेंथ। लैम्डा बराबर होता है चार्ज अपॉन लेंथ। अब सपोज करो हम आर के डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाह रहे हैं तो उसका फॉर्मूला क्या होता है वो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ। ये लाइन चार्ज है, इससे मैं आर के डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाह रहा हूँ। कितना फॉर्मूला आएगा? स्ट्रेट डायरेक्ट आप याद करो। क्लियर है? लाइन चार्ज में चार्ज कहाँ फैलेगा? पूरे लेंथ पे। तो चार्ज पर यूनिट लेंथ को क्या कहते हैं? लीनियर चार्ज डेंसिटी कहते हैं। और लीनियर चार्ज डेंसिटी को कैसे लिखते हैं? लैम्डा से लिखते हैं। शेल पे चार्ज दिया था तो शेल पे चार्ज कहाँ फैला था? सरफेस पे। सॉलिड स्फीयर को चार्ज दिया था तो चार्ज कहाँ फैले था? पूरी वॉल्यूम में। और लाइन को चार्ज देंगे तो चार्ज कहाँ फैलेगा? पूरी लेंथ में। क्लियर है? तो लैम्डा बराबर क्या हो गया? चार्ज अपॉन लेंथ। तो इलेक्ट्रिक फील्ड एट पी, ये पी पॉइंट पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। E at point P, direct याद रखिए, E at point P, electric field का फॉर्मूला होता है lambda by two pi epsilon naught R, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड डिस्टेंस के बढ़ने पे कम होगी, तो सब में ही होती है।
इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है lambda by two pi epsilon naught R. Electric field का फॉर्मूला होता है बेटा बोलेंगे lambda by two pi epsilon naught R. Electric field का फॉर्मूला होता है, याद रखिए, lambda by two pi epsilon naught R. Electric field का फॉर्मूला होता है, लाइन चार्ज कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है आर के डिस्टेंस पे, lambda by two pi epsilon naught R. ये लाइन चार्ज है और ये आर के डिस्टेंस पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। कितना आएगी इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट पे, lambda by two pi epsilon naught R. Lambda मैं बता चुका हूं क्या कहलाती है, लीनियर चार्ज डेंसिटी। यहाँ फिर से लिख देता हूं, लैम्डा क्या कहलाती है, लीनियर चार्ज डेंसिटी यानी चार्ज अपॉन लेंथ। लैम्डा क्या कहलाती है, लीनियर चार्ज डेंसिटी यानी चार्ज अपॉन लेंथ। लैम्डा क्या कहलाती है, लीनियर चार्ज डेंसिटी यानी चार्ज अपॉन लेंथ। तो लाइन चार्ज का एक फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है, lambda by two pi epsilon naught R. Line charge का एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, lambda by two pi epsilon naught R. Line charge का एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, lambda by two pi epsilon naught R. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं। Electric field due to sheet of charge. अब हम बात कर रहे हैं शीट ऑफ चार्ज की। ये शीट है, सपोज करो इसको मैं चार्ज दूंगा तो कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होगी वो मुझे बताना है। तो अगर कोई शीट है तो उसको चार्ज देने पे उसका चार्ज कहाँ फैलेगा, उसके पूरे एरिया में फैलेगा। शेल में कहाँ फैला था, सरफेस पे, सॉलिड स्फीयर में वॉल्यूम में, लाइन चार्ज में लेंथ पे, और शीट ऑफ चार्ज में एरिया पे। इसमें बात होती है एरिया की। सोच के देखो, शीट है तो पूरा चार्ज ऐसे करेंगे तो चार्ज कहाँ फैलेगा, एरिया पे फैलेगा, है ना। तो लिखो let the charge per unit area. अब हम किसकी बात करेंगे, charge per unit area. Let the charge per unit area that is surface charge density. इसको कहते हैं बेटा surface charge density. Let the charge per unit area that is the surface charge density is sigma. Charge per unit area that is surface charge density is sigma. Charge per unit area, charge per unit area को ही क्या कहा जाता है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, इसे कहते हैं सिग्मा। तो सिग्मा बराबर होता है क्यू बाय ए, है ना। लाइन चार्ज में बात की लीनियर चार्ज डेंसिटी की, और शीट में बात की किसकी, सरफेस चार्ज डेंसिटी की। बहुत ध्यान से, लीनियर चार्ज डेंसिटी कैसे निकाली, चार्ज को लेंथ से डिवाइड किया, और सरफेस चार्ज डेंसिटी कैसे निकाली, चार्ज को एरिया से डिवाइड किया। क्लियर है? अब मान लो ये कोई शीट है, पूरा चार्ज कहाँ फैला है? इसके सरफेस पे फैला है। इससे आर के डिस्टेंस पे मैंने कोई पॉइंट ले लिया पी, और मुझे यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। ये शीट है, यहाँ मैंने पॉइंट ले लिया और इस पॉइंट पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। ये शीट है, चार्ज शीट है, इससे आर के डिस्टेंस पे मैंने कोई पॉइंट ले लिया पी और मुझे यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। शीट से आर के डिस्टेंस पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। शीट से कितने डिस्टेंस पे? आर के डिस्टेंस पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड एट पी का फॉर्मूला है E at point P sigma by two epsilon naught. Sigma भी पीछे बताया क्या होता है, sigma by two epsilon naught. E at point P कितना आ गया? Sigma by two epsilon naught. कुछ भी नहीं बोला जाए, सिर्फ आपको याद करने को बोला जाए तो आप याद कर लोगे। Sigma by two epsilon naught, sigma क्या होता है? सरफेस चार्ज डेंसिटी यानी चार्ज अपॉन एरिया। लेकिन ये फॉर्मूला बाकियों से अलग है। ये फॉर्मूला क्या है बेटा? बाकी फॉर्मूलों से अलग है। ये फॉर्मूला बाकी फॉर्मूलों से अलग है। ये फॉर्मूला बाकी फॉर्मूलों से अलग है। बताओ क्या अलग है? इसमें देखो कहीं आर नहीं आ रहा। जैसे बेटा शेल थी, शेल के जैसे जैसे दूर जाओगे इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगी। सॉलिड स्फीयर था, जैसे जैसे इससे दूर जाओगे इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगी। लाइन चार्ज था, जैसे जैसे इलेक्ट्रिक दूर जाओगे इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगी। किसी भी चीज से हम दूर जाते हैं तो उसका इफेक्ट कम होता है। इसमें देखो कहीं आर नहीं आ रहा, मतलब इसमें आर नहीं आ रहा, इसका ये मतलब है जैसे कोई ये शीट है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली वो आई दस, यहाँ निकालेंगे वो भी आएगी दस, यहाँ निकालेंगे वो भी आएगी दस। ऐसे कैसे संभव है? हम दूर भी जा रहे हैं तो भी इलेक्ट्रिक फील्ड कम नहीं हो रही। इस फॉर्मूले में ध्यान से देखो कहीं आर नहीं आ रहा, आर नहीं आ रहा मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इंडिपेंडेंट है डिस्टेंस के। इस फॉर्मूले में कहीं आर नहीं आ रहा, आर नहीं आ रहा मतलब क्या है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इंडिपेंडेंट है डिस्टेंस के। क्लियर है? तो फिर ऐसे कैसे संभव है, ऐसे कैसे संभव है? ध्यान से सुनना, ऐसे ऐसे संभव है कि जब हम पास में रहेंगे तो सिर्फ इतना चार्ज काम करेगा इस पॉइंट पे। जैसे ही हम दूर गए तो डिस्टेंस बढ़ा, डिस्टेंस बढ़ने से चार्ज भी बढ़ गया, अब इतना चार्ज काम करने लगा। हम और दूर गए तो डिस्टेंस और बढ़ा, तो ये चार्ज भी उसी रेशो में बढ़ गया और इलेक्ट्रिक फील्ड को कम नहीं होने देगा। हमें पता है ना, कोई भी सिंपल सा फॉर्मूला लो, जैसे ये होता है formula Q by R square, तो दूर जाने पे डिस्टेंस बढ़ रहा है तो चार्ज भी उसी रेशो में बढ़ जाता है और इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट बनी रहती है। ये है इसकी कहानी। यहाँ पर है तो इतना डिस्टेंस है यानी कम डिस्टेंस है तो चार्ज भी कम काम करेगा।
दूर गए तो डिस्टेंस बढ़ा तो चार्ज भी बढ़ा, और दूर गए तो और डिस्टेंस बढ़ा और चार्ज भी बढ़ा, और इलेक्ट्रिक फील्ड को कांस्टेंट बनाए रखा दोनों ने। डिस्टेंस के बढ़ने पर चार्ज भी उसी रेशो में बढ़ जाता है और आंसर को कम नहीं होने देता। इसको वर्ड्स में लिख लो, अच्छे से लिखवा रहा हूं। शीट का फॉर्मूला बाकियों से अलग है, मैंने आपको बताया क्यों शीट का फॉर्मूला बाकियों से अलग होता है। तो लिखो, ई का फॉर्मूला क्या है, sigma by two epsilon naught. इस फॉर्मूले लिखने के बाद लिखो that is E does not depends upon the distance of observation point from the sheet. The distance of, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, घुमा फिरा के कई बार पूछा जाता है। ऑब्जर्वेशन पॉइंट जिसे हम आर से लिख रहे हैं, from the sheet. E depend नहीं कर रहा आर पर, किसमें, शीट के केस में। E does not depends upon the distance of observation point from the sheet. आगे लिखो इट इज सो बिकॉज, अब मैं रीजन लिख रहा हूं ऐसा क्यों हो रहा है। It is so because as we move, जैसे जैसे हम दूर जाएंगे, further away from the sheet of charge, away from the sheet of charge, जैसे जैसे हम दूर जाएंगे, more and more charge, more and more charge comes into our field of view, तो चार्ज बढ़ता जाएगा, field of view and compensates, ये तो याद रखना बेटा, and compensates the decrease in field, field को कम होना चाहिए लेकिन कम नहीं होने देगा, due to increase in distance. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत बार पूछा जा चुका है अलग अलग फॉर्म में। शीट का फॉर्मूला बाकियों से अलग है, शीट का फॉर्मूला बाकियों से अलग है। क्या अलग है, ध्यान से देखो। ई डिपेंड नहीं कर रहा डिस्टेंस पर, ई डिपेंड नहीं कर रहा डिस्टेंस पर। ऐसा कैसे? ऐसा ऐसे कि जैसे जैसे हम दूर जाएंगे डिस्टेंस भी बढ़े, डिस्टेंस बढ़ेगा। डिस्टेंस के बढ़ने से चार्ज भी बढ़ेगा और ई को कम नहीं होने देगा। दोनों मिलकर ई को कम नहीं होने देंगे। एक फैक्टर अगर ई को कम कर रहा है तो दूसरा फैक्टर ई को बढ़ा रहा है, और इस तरह से ई की वैल्यू कांस्टेंट आएगी। इस तरह से ई की वैल्यू कांस्टेंट आएगी। इस तरह से ई की वैल्यू कांस्टेंट आएगी। क्लियर है? क्लियर है? अगला क्या है? E due to uniformly charge ring. एक यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग है, इसका रेडियस मान लो आर है। एक्स डिस्टेंस पे हमें कोई पॉइंट लिया है पी और वहां ई निकालना है। एक्स डिस्टेंस पे इसका रेडियस क्या मान लें? कैपिटल आर मान लो। इसका रेडियस कैपिटल आर मान लो। एक रिंग है, इसका रेडियस कितना है? कैपिटल आर है ना। और एक्स डिस्टेंस पे कोई पॉइंट है पी, और पी पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। एक्स डिस्टेंस पे कोई पॉइंट है पी, इस डिस्टेंस को नाम दे देते हैं स्मॉल are, इस डिस्टेंस को नाम दे देते हैं स्मॉल आर। कैपिटल आर क्या है बेटा? रिंग का रेडियस। कैपिटल आर क्या है? रिंग का रेडियस। तो एक्स डिस्टेंस पे पॉइंट पी पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। बड़ा छोटा सा फॉर्मूला है, K Q X by R cube, K Q X by R cube. इसमें मैं के किसे कह रहा हूं? के मैं कह रहा हूं one by four pi epsilon naught. इसमें मैं आर किसे कह रहा हूं, दिख रहा हो तो root of R square plus X square. बिल्कुल सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख दिया मैंने, जिससे कोई कंफ्यूजन ना हो। K Q X by R cube क्या फॉर्मूला होता है रिंग के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड का? K Q X by R cube. Ring के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या फॉर्मूला होता है? K Q X by R cube. Clear है? इसमें के किसे कहते हैं? One by four pi epsilon naught को, और आर किसे कहते हैं? Root of R square plus X square को। के किसे कहते हैं? One by four pi epsilon naught को, और आर किसे कहते हैं? Root of R square plus X square को। आर किसे कहते हैं? Root of R square plus X square को। क्लियर है? आगे लिखिए कुछ रिजल्ट्स। इसका ग्राफ बना लीजिए पहले तो। इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज कैसे होती है? रिंग है तो दोनों तरफ जाना है बेटा हमें। रिंग है तो कहाँ जाना है? दोनों तरफ जाना है। इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे ऐसे चेंज होती है।
है ना, रिंग का ग्राफ है, ये आर लिया है दोनों तरफ, ये रिंग का सेंटर है ये, इसके रिंग के हम उधर भी जाएंगे, रिंग के इधर भी आएंगे। तो हम ये देखेंगे जब x की वैल्यू होगी प्लस माइनस या plus r by root two यहाँ, और यहाँ x की वैल्यू क्या है minus r by root two, तो E की वैल्यू जो है मैक्सिमम होगी minus r by root two. X की वैल्यू अगर मैं कितनी ले लूँ plus r by root two या minus r by root two, तो E की वैल्यू क्या होगी मैक्सिमम होगी। E की वैल्यू क्या होगी मैक्सिमम होगी। तो ये पॉइंट याद रखो, पूछा गया पॉइंट है, at x equal to plus minus r by root two E is maximum. Ring के केस में क्या होता है, x की वैल्यू अगर कितनी हो plus minus r by root two हो तो E की वैल्यू क्या होती है मैक्सिमम होती है। X की वैल्यू क्या हो plus minus r by root two हो तो E की वैल्यू क्या होती है मैक्सिमम होती है। X की वैल्यू क्या हो plus minus r by root two, तो E की वैल्यू क्या होती है मैक्सिमम होती है। तो क्या करो, ध्यान से सुनो, कर सकते हो आप। ये x की जगह plus minus r by root two रख दो तो मैक्सिमम ही आ जाता है। मैक्सिमम ई का फॉर्मूला भी याद रख लो, ई मैक्स का फॉर्मूला भी याद रख लो, Q by six root three pi epsilon naught r square. कितना होता है Q by six root three pi epsilon naught r square. ये होता है ई मैक्स। कहां पर plus minus r by root two के डिस्टेंस पर। याद कीजिए formula Q by six root three pi epsilon naught r square, Q by six root three pi epsilon naught r square. तो कोई रिंग अगर है तो वो मैक्सिमम इतनी इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करेगी, कहाँ, at x equal to plus minus r by root two पर। कोई अगर रिंग है तो मैक्सिमम इतना इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करेगी, कितना, Q by six root three pi epsilon naught r square, Q by six root three pi epsilon naught r square. Clear है? क्लियर है अच्छे से? क्लियर है अच्छे से? आगे बढ़ते हैं। E electric field due to segment of ring, electric field due to segment of ring. अब कोई रिंग पूरी नहीं है, बस उसका कोई सेगमेंट है, उसके कारण ये पॉइंट पी पर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगी। ऐसे कई फॉर्मूले बनते हैं बेटा ये, लेकिन ध्यान, अच्छी बात यह है कि ये पूछे नहीं गए, ये सारी चीजें पूछी नहीं गई हैं। रिंग तक तो ठीक है, सेगमेंट वेगमेंट अभी तक नहीं आया है। तो ये कोई रिंग है, रिंग का एक सेगमेंट है, वहां पर हमें उसके कारण हमें क्या करना है, पॉइंट पी पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो ये होता है two K lambda by r sine alpha by two.
क्या होती है electric field? Two K lambda by R sine alpha by two. याद कर लीजिए, two K lambda by R sine alpha by two, two K lambda by R sine alpha by two, two K lambda by R sine alpha by two. यहाँ लैम्डा क्या है? वही है linear charge density, linear charge density है यहाँ पर, है ना। तो लीनियर चार्ज डेंसिटी कैसे हटाएंगे? के का तो वही formula one by four pi epsilon naught को के कह रहे हैं, लैम्डा कैसे कह रहे हैं? चार्ज अपॉन लेंथ को। तो चार्ज अपॉन इस सेगमेंट की लेंथ लेना है हमें एल, फिर कैसे निकालें? ये रेडियस है आर, फॉर्मूला लगा दो, angle is equal to arc upon radius, alpha is equal to दिख रहा हो तो एंगल अल्फा है, आर्क हमने एल लिखा है, रेडियस की जगह आर लिखें अगर हम, तो लेंथ की जगह क्या लिख सकते हैं दिख रहा हो तो अल्फा आर। तो चार्ज अपॉन लेंथ, लेंथ की जगह टू पाई आर नहीं लिखना है, अल्फा आर लिखना है। सेगमेंट की लेंथ लेना है बेटा हमें। फिर से समझ लीजिए, ई का फॉर्मूला क्या होता है सेगमेंट ऑफ रिंग के कारण? ई का फॉर्मूला क्या होता है सेगमेंट ऑफ रिंग के कारण? ई का फॉर्मूला क्या होता है सेगमेंट ऑफ रिंग के कारण? Two K lambda by R sine alpha by two. अगर ये एंगल अल्फा बना रही, ये है सेगमेंट है ना, ये है रिंग का सेगमेंट। क्या फॉर्मूला होता है? Two K lambda by R sine alpha by two. अब के कैसे कहते हैं आप जानते हो, one by four pi epsilon naught को, और लैम्डा कैसे कहते हैं? लीनियर चार्ज डेंसिटी को, यानी चार्ज अपॉन लेंथ को। लैम्डा कैसे कहते हैं? लीनियर चार्ज डेंसिटी को, यानी चार्ज अपॉन लेंथ को। क्लियर है? अब ये सेगमेंट की लेंथ कैसे निकालें? ये जो भी बन रहा है ट्राइंगल जैसा ये आर्क जो भी है, angle is equal to arc by radius formula लगाओ। एंगल इज इक्वल टू क्या फॉर्मूला लगाओ? Arc by radius. तो एंगल कितना दिख रहा है? Alpha, arc L radius R. अगर लेंथ को हटाना हो तो अल्फा आर से हटेगी। क्लियर है? नोट कीजिए। लास्ट फॉर्मूला लिखिए, electric field due to uniformly charge disc. इतने लोगों की इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ लीजिएगा। सबसे पहले पढ़ा शेल, फिर सॉलिड स्फीयर, फिर लाइन चार्ज, फिर शीट ऑफ चार्ज, फिर रिंग, फिर डिस्क। आज तक NEET में इससे बाहर का कुछ नहीं आया है। क्लियर है? जो हमने बात की थी रिंग की, फिर सेगमेंट ऑफ रिंग भी पढ़ा था एक फॉर्मूला। अभी हेडिंग डालिए electric field due to uniformly charge disc. क्या फर्क होता है रिंग और डिस्क में? डिस्क में अंदर भी मटेरियल रहेगा, है ना।
मतलब अंदर भी चार्ज रहेगा। ये आर रेडियस है, एक्स डिस्टेंस पे कोई पॉइंट है पी, और पी पॉइंट पे मुझे निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी sigma by two epsilon naught. Sigma की बातें क्यों? क्योंकि पूरे एरिया पे फैलेगी चार्ज। ब्रैकेट में one minus x upon root of r square plus x square, one minus x upon root में r square, one minus x upon root में r square plus x square. तो डिस्क से एक्स डिस्टेंस पर इतनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, डिस्क से एक्स डिस्टेंस पर इतनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, डिस्क से एक्स डिस्टेंस पर इतनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, डिस्क से एक्स डिस्टेंस पर इतनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है। सपोज करो, एक एक चीज और इंपॉर्टेंट है, थ्योरी में पूछी जाती है, अगर मैं x की जगह जीरो लिख दूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आएगी? अगर मैं x की जगह जीरो लिख दूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आएगी? At x equal to zero तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आएगी? ये पूरा जीरो हो जाएगा, sigma by two epsilon naught आ जाएगी। ये फॉर्मूला तो देखा देखा लग रहा है, ये फॉर्मूला आ गया शीट का। तो डिस्क, अगर कोई पॉइंट बहुत क्लोज हो डिस्क के, तो जो डिस्क है वो शीट ऑफ चार्ज के जैसे बिहेव करती है। पॉइंट अगर डिस्क के क्लोज है तो जो डिस्क है वो शीट ऑफ चार्ज के जैसे बिहेव करती है। इसे लिखते हुए इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड को कंप्लीट कीजिए। लिखिए for point situated near the disc, for points situated, ध्यान रखिएगा नियर द डिस्क, यही सबसे ऑब्जेक्टिव निकलते हैं। For point situated near the disc, it behaves, the disc behaves as an infinite sheet of charge. The disc behaves as an infinite sheet of charge. ये आपका कंप्लीट हुआ theory electrostatic sorry charge and field की। क्या लिखा है? For point situated near the disc, the disc behaves as an infinite sheet of charge. For point situated near the disc, क्या लिख रहे हैं? The disc behaves as an infinite sheet of charge. तो ये आपका बेटा कंप्लीट हुई थ्योरी। अब हम करेंगे न्यूमेरिकल्स। नोट कीजिए, नोट कीजिए।